नमस्ते दोस्तों, मैं अभिषेक आप सबका ABHINAY LEARNING HUB पर वेलकम करता हूं। जैसा कि आपको पता है, आपको नहीं पता मैं बता देता हूं, मैं आपको पढ़ाऊंगा reasoning. मैं अभी काफ़ी टाइम से Unacademy पर पढ़ा रहा था, तो मैंने सोचा क्यों ना अभी मैं वहाँ सारे बच्चे नहीं हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना इस माध्यम से हम यूट्यूब के माध्यम से आप सबको फ्री एजुकेशन, फ्री सारी reasoning कवर कराऊं। तो इसलिए मैं आपको यहाँ सारा सिलेबस कवर कराऊंगा। आपको पता है कि reasoning एक सभी एग्जाम में आजकल पूछा जाता है, चाहे आपका कोई सेंट्रल लेवल का एग्जाम हो, चाहे आपका कोई स्टेट लेवल का एग्जाम हो, चाहे बैंकिंग का एग्जाम हो। होता क्या है कि reasoning कोई इतना खास टिपिकल सब्जेक्ट या कोई चैप्टर या पार्ट नहीं है जिससे आप उसको डरते हैं, आप सोचते हैं कि यार मैं 25 सवाल कर सकता था। जैसा आपको पता है सीजीएल में 25 सवाल आते हैं कि मैं 25 सवाल कर सकता था, लेकिन आप 20 कर पाए या 22 कर पाए, या जल्दी जल्दी में आपसे 2 सवाल गलत हो गए, या आपने मान लीजिए 25 सवाल 25 मिनट में किए, किसी और बंदे ने 25 सवाल 20 मिनट में कर दिए, तीसरे ने 15 मिनट में कर दिए। तो वैल्यू पता कहाँ है कि उसने 15 मिनट में कर दिए, उसकी ज़्यादा वैल्यू है, क्योंकि उसी के हिसाब से रैंकिंग, मेरिट, कट ऑफ जाती है कि आप कितने कम टाइम में ज़्यादा सवाल या पूरा पेपर कवर कर पा रहे हैं। जैसा आपको पता है कि सीजीएल का पेपर मान लीजिए हमने लिया या सीपीयू का पेपर लिया, आपको पता है 200 नंबर का पेपर होता है, 200 नंबर का पेपर होता है। अगर आप पूरा टारगेट 200 में 200 का रख के रखोगे ना, तब आपके किसी बच्चे के 190 नंबर आएंगे, किसी के 180 आएंगे, किसी के 170 आएंगे। तो कहने का मतलब ये है कि आप जब पूरा टारगेट रखोगे तब जाके आपके 190 या 180 या 170 नंबर आ पाएंगे, जो कि आपको बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि आजकल कट ऑफ भी इतनी हाई जा रही है। अगर मान लीजिए आपने 150 का टारगेट रखा, आप सोचें यार मैं reasoning नहीं पढ़ रहा या मैं जीएस नहीं पढ़ के जा रहा या कम पढ़ के जा रहा हूँ, तो उससे आप कितनी ला पाएंगे? 130 नंबर ले आएंगे, या 150 में 150 भी आप ले आए तो आपको लगता है कि जिस हिसाब से आजकल कट ऑफ जा रही है आप कट ऑफ निकाल पाएंगे? नहीं निकाल पाएंगे। तो आपको चारों पार्ट पेपर के, चाहे आपका reasoning हो, जीएस हो, मैथ्स हो, इंग्लिश हो, चारों पार्ट में पूरा कंप्लीट सिलेबस पढ़ के अच्छे से रिवीजन करके प्रैक्टिस करके आगे बढ़ना है, जिससे हम उसको आगे अच्छे से कवर कर सकेंगे। ठीक है,
मैं एक मिनट मैं कुछ थोड़ी सी बातें यहाँ पे कहना चाहूँगा। जैसे कि भाई ने कहा, एकदम बिल्कुल सही बातें कही। आप भी देख रहे हैं कि कट ऑफ जिस हिसाब से हाई जा रही है, तो हम reasoning को एक बहुत ऐसा सब्जेक्ट्स मान लेते हैं कि यार ये तो बहुत छोटा है, ये तो मैं कर ही लूँगा। लेकिन आप लोग खुद भी देखते होंगे कि मॉक टेस्ट में आपके नंबर नहीं आते। मैं अगर अपनी बात करूं तो मेरे खुद के सिर्फ एक बार 2016 में पूरे में पूरे नंबर थे 50 में 50 reasoning में, वरना कभी नहीं आए। हम थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंट रहते हैं reasoning को लेके। जब ये मेरा भाई है अभिषेक, तो जब हम साथ साथ रहते थे तब भी ऐसा हमारे बीच में बहुत चलता था reasoning को लेकर के। तो हमेशा मैं मात खा जाता था, क्योंकि मैंने reasoning पे बहुत ज़्यादा काम नहीं किया। मुझे उतनी आती है जितनी जन्मजात आती है ना, मैंने कोई किताब पढ़ी इसके लिए, ना मैंने कोई अलग से एफर्ट किया। लेकिन अब जिस हिसाब से कट ऑफ जा रही है उस हिसाब से हमें नंबर सीरीज या बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं मैं देखता हूँ। भाई पूरे पूरे दिन कंटेंट बनाता है, नई नई चीज़ें खोजना, नई नई तरीके जिससे कि हम सवाल को कम समय में कर पाएँ, क्योंकि आज खाली सवाल को करना मायने नहीं रखता, आप कितनी जल्दी करते हैं ये भी मायने रखता है। तो ये हमने इनको ये काम दिया है कि भाई आप कैसे बच्चों को reasoning के 25 सवाल 8 से 9 मिनट में करना सिखाओगे, ये इनका काम है। तो ABHINAY LEARNING HUB इसी उद्देश्य से बनाया गया था, बट बहुत दिन से इस पे वीडियो नहीं आ रही थी, तो अब रेगुलर आपको वीडियो मिलेंगी, इस पे लाइव क्लासेस मिलेंगी बाकी के सब्जेक्ट्स की भी। तो reasoning आज से ये अभी Unacademy पे पढ़ा रहे हैं, तो मैंने कहा भाई आप Unacademy से वक्त निकाल के अलग से, क्योंकि ये दो क्लास लेने के लिए पूरे दिन अच्छे कंटेंट को डेवलप करने में लग जाता है, तो मैंने कहा स्पेशल आप दो घंटे निकाल के ABHINAY LEARNING HUB पे उन बच्चों को भी पढ़ाओ जो बेसिकली नहीं ज्वाइन कर सकते Unacademy या नहीं आ सकते, क्योंकि यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां से हम ज़्यादा लोगों तक अपनी रीच पहुंचाते हैं। तो आप इस क्लासेस को आप देखेंगे खुद ही। देखिए आप हमेशा कहते थे, बहुत बच्चों को ये शिकायत मुझसे बड़ी रहती थी, अरे सर आप पढ़ाओ सर, हंसी मजाक मत करो। तो मैंने अब आपके लिए एक ऐसा टीचर ला के दे दिया है जो हंसी मजाक नहीं करेगा, ना के बराबर करेगा, सिर्फ पढ़ाएगा पढ़ाएगा। सिर्फ अगर आप क्लास देखेंगे तो आपको लगेगा हाँ यार आज मैंने ये इतनी सारी नई चीज़ें सीखी हैं। मैं हर वीडियो में रहूंगा हंसी मजाक करने के लिए, क्योंकि हम दोनों के पास एक ही स्टूडियो है, ऐसा है नहीं कि हम वो दिखाएं कि वो भाई लंदन से पढ़ा रहा है और मैं यहाँ अमेरिका से पढ़ा रहा हूँ, यहीं से पढ़ा रहा हूँ, बगल में इनका कमरा है, उससे अगला मेरा है। तो कभी भी निकल के ये वीडियो बनाएंगे तो मैं आ जाऊंगा, मैं बनाऊंगा तो ये आ जाएंगे, ठीक है। तो अब आप reasoning पढ़िए और मुझे बताइएगा, फीडबैक मुझे भेजिएगा, मुझे मेल करिएगा कि कैसा लग रहा है, कौन से टॉपिक आप चाहते हैं, ताकि पेपर तक मेरी ये कोशिश है कि जब तक सीजीएल हो तीन महीने में कंप्लीट हो जाना चाहिए सिलेबस। तीन महीने में reasoning का सिलेबस पेपर से पहले कंप्लीट हो जाएगा और मैं इसका तो चल ही रहा है। तो basically this is the A to Z quant batch ना बोल के हम इसको A to Z reasoning batch बोलेंगे। हम इसके थंबनेल पे भी यही लगाएंगे भाई ये A to Z reasoning batch है, ताकि बच्चे उससे रिलेट भी कर पाए कि ये भी एक कंप्लीट कोर्स है reasoning का, ठीक है। तो चलो फिर मुलाकात होती रहेगी आपसे, ABHINAY MATHS पे होती है, यहाँ भी होती रहेगी, फिर मिलेंगे। अब पढ़िए आप reasoning.
तो जैसा कि आपको अभी अभिनय सर ने बताया कि जैसे ये A to Z quant batch चलता है, ये A to Z reasoning चलेगा, तो आपको बस जैसे जैसे मैं आपको पढ़ाऊंगा वैसे वैसे आपको कवर अप करते हुए चलना है। ये मेरी गारंटी है कि जिस हिसाब से मैं आपको कराऊंगा, अगर उसके अकॉर्डिंग आपने सारी चीज़ कर ली तो पेपर में देखो अगर सेम सवाल भी नहीं आता ना तो सेम पैटर्न का सवाल आ जाएगा, सेम लॉजिक का सवाल आ जाएगा, और वो आप तभी कर पाएंगे जब आपने वैसे सवाल कर रखे होंगे। वो कैसे करके कर पाएंगे आप? जब पूरा टारगेट 200 का 200 रखेंगे और टिपिकल हार्ड चीज़ें पढ़ेंगे। इजी तो आप खुद ही कर लोगे यार। अगर मैं इजी आपको ना पढ़ाऊँ या आप अभी भी देखते होंगे, आप मॉक देते हैं या क्लास में पढ़ते हैं, कहीं भी कोई टेस्ट देते हैं, तो आपको पता है ये तो आप खुद ही कर लेते हैं, ठीक है। तो लेवल की चीज़ें पढ़ेंगे, हाई लेवल की जैसी पेपर में पूछी जा रही हैं आजकल। तो हम शुरू करते हैं आज का चैप्टर। सबसे पहला एक chapter number series. Number series आप जानते हैं कैसा चैप्टर है। नंबर सीरीज में आसान सवाल भी बनते हैं, बहुत आसान सवाल भी बनते हैं और बहुत टिपिकल सवाल भी बनते हैं। तो कुछ सवाल मैं आज आपको कराता हूँ, देखते हैं कि आप इनको किस तरह आप खुद कर पाएंगे, और फिर मैं आपको बताता हूँ कि इसका क्या आंसर आएगा। पता है कभी-कभी सवाल क्या होते हैं नंबर सीरीज के, आपको भी पता है कि कुछ सवाल आपको ऐसे ऐसे मिल जाते हैं जब आप देखते हैं इसका आंसर तो ये होना चाहिए था, लेकिन ये तो ऑप्शन में है ही नहीं, या ऑप्शन में है आप टिक कराए लेकिन वो आंसर नहीं है। तो होता क्या है, अभी देखो आप, मैं सवाल आपको कराऊंगा तो आप देखना कि सवाल आपके अकॉर्डिंग क्या आंसर बनेगा, और जब मैं कराऊंगा तो आप देखेंगे ऑप्शन में क्या आंसर होगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं आज का चैप्टर नंबर सीरीज।
नंबर सीरीज में देखो सबसे पहले क्या होता है ये देख लेते हैं। ओहो देखो नया नया बोर्ड चला रहा हूँ तो ऐसी बात नहीं है कि थोड़ा टाइम लग रहा है, लेकिन आदत में आ जाएगा क्योंकि मैंने डिजिटल बोर्ड पे क्लास पहली बार ली है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कुछ चीज़ें नई पहली बार करते थोड़ी दिक्कत आती है, उसके बाद स्मूथ हो जाती हैं, आसान हो जाती हैं। सबसे पहले हम देखते हैं क्या टॉपिक, नंबर सीरीज। बहुत अच्छा, मस्ट इंपोर्टेंट, मोस्ट इंपोर्टेंट, बढ़िया चैप्टर, इंटरेस्टिंग चैप्टर। देखो नंबर सीरीज में जब आपको कोई भी सवाल दे रखा होता है तो हम सबसे पहले क्या देखते हैं कि नंबर सीरीज में जो सीरीज इंक्रीज हो रही है डिक्रीज हो रही है, यानी जो पहला नंबर है नेक्स्ट नंबर इंक्रीज या डिक्रीज है, दो ही इसमें लॉजिक लगते हैं, इंक्रीज या डिक्रीज। अब उन उसको इंक्रीज और डिक्रीज करने के लिए क्या-क्या लॉजिक लग सकते हैं, क्या-क्या हम मेथड लगा सकते हैं, वो हमें पढ़ना है। कैसे पढ़ना है? कम टाइम में लगाना है, ऐसा नहीं आप नहीं लगा पाएंगे। अगर मैं आपको 25 सवाल अभी दूं तो मुझे पता है आप आधा घंटा, 20 मिनट, 30 मिनट, हो सकता है एक घंटे में कर दें। आपको क्या इंपॉर्टेंट है, 8 से 10 या 12 मिनट में आपको reasoning कवर अप करनी है, चाहे आपका टिपिकल सवाल हो चाहे आपका आसान सवाल हो, ठीक है। तो देखो सबसे पहले हम क्या देखते हैं, नंबर सीरीज में क्या होता है, नंबर्स कैन इंक्रीज और डिक्रीज, दो ही मैंने आपको बताया, तो इंक्रीज होगा डिक्रीज होगा। उसके बाद क्या होगा इसमें भाई, या तो एडिशन होगा, जो बीच के गैप होगा, या तो एडिशन है तो नंबर इंक्रीज होगा, सब्ट्रैक्शन है तो डिक्रीज होगा, मल्टीप्लिकेशन प्लस है तो इंक्रीज हो सकता है, डिक्रीज भी हो सकता है, division odd number even number, और जो टिपिकल सवाल बनता है प्राइम नंबर पे, प्राइम नंबर गैप दे सकता है, या जो नंबर दे रखे हैं वो प्राइम नंबर दे सकता है, square, cube, square root, cube root, और एक बनता है आपका डिजिटल सम। ये टिपिकल है, इसमें आपको सवाल थोड़ा बहुत सोच समझ के चलना पड़ता है। क्यों? क्योंकि इसके बीच का जो गैप होता है ना, उसमें क्या होता है, सीक्वेंस से गैप नहीं होता। जैसे मान लीजिए मैंने कोई आपको आसान सवाल दिया, मान लीजिए मैंने आपको सवाल दिया कौन सा, 1 2 3 4, आपसे पूछूं क्या आएगा यहाँ, आप सीधे बता दो यार एक एक का गैप है 5 आ जाएगा। लेकिन जो डिजिटल सम का सवाल होगा ना, वहां पे गैप बराबर नहीं होगा, किसी के बीच में एक होगा, 0 भी हो सकता है, 2 हो सकता है, 11 हो सकता है, डिफरेंट गैप होगा हर नंबर के बीच में, वो आता है डिजिटल सम में। तो इसमें दो सब, दो तरह के सवाल हम पूछते हैं, जैसे पेपर में पूछे जाते हैं सवाल। नंबर एक तो to find the next number, जैसे मैंने आपको ये दिया 1 2 3 4 लिख दिया, नेक्स्ट नंबर पूछा है। एक होता है to find the wrong number, जैसे मैं आपको क्या लिख के देता 1 2 3 4 और यहाँ 6 लिख देता, आपसे पूछता बताओ जी इसमें रॉन्ग नंबर क्या है। आप क्या पता क्या चेक करते आप, आप देखते कि भाई यहाँ लगातार नंबर है, एक का गैप है, यहाँ भी एक का गैप है, यहाँ भी एक का गैप है, लेकिन यहाँ पर 2 का गैप दे रखा है जबकि नहीं होना, यानी यहाँ पे क्या आएगा प्लस एक का गैप, यहाँ पे क्या आएगा 5, यानी कि 6 यहाँ पे गलत है।
ये आता है रॉन्ग नंबर में। दोनों टाइप के सवाल आपसे पेपर में पूछा जाता है। वैसे सीरीज कई तरह की होती है, वो हम आगे आगे पढ़ेंगे। ये नंबर सीरीज है, नंबर सीरीज में दो तरह के सवाल पूछे जाते हैं। और तरह की सीरीज जैसे लेटर सीरीज, लेटर दे सकता है अल्फाबेट वाले आपको, अल्फाबेट सीरीज दे सकता है, लेटर सीरीज दे सकता है, ठीक है। अब हम करते हैं, आपको सबसे पहले एक पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ आपको क्या याद रखना है। सबसे पहले सबसे पहले आपको एक चीज याद रखनी है, ए से लेके जेड तक की प्लेस वैल्यू, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ए से लेके जेड तक प्लेस वैल्यू, पूरे reasoning में आप इसके बिना सवाल, जो भी वर्ड से रिलेटेड सवाल होंगे नहीं कर पाएंगे आप। ए से लेके जेड तक प्लेस वैल्यू आप कैसे याद रखोगे, आपके लिए एक वर्ड मैं बता देता हूँ, E J O E J O T Y, इसका नाम है ई जो टी। जैसे आप जी एस में कुछ ना कुछ वर्ड से याद करते हैं ना, ऐसे ही आपको इसमें अल्फ़ाबेट में याद करना है। ये पाँच होता है, ये दस होता है, ये पंद्रह होता है, ये बीस होता है, ये पच्चीस होता है, ठीक है। जैसे मैं अगर आपसे पूछूं, अगर मैं आपसे पूछूं कि अच्छा बताओ पंद्रह नंबर पे क्या होता है, तो आपने क्या देखा है ई जो टी ओ पंद्रह पे दे रखा होता है। आपसे पूछे अच्छा बारह पे क्या होता है, तो आपको तो जे दस पे होता है, के एल बारह पे। आपसे पूछूं डब्लू, not Bablu, W बोला है मैंने, डब्लू भाई टी आपको पता है बीस पे होता है, T U V W, W तेईस पे आएगा। आपसे बोलूँ एक्स कितने पे होगा, यार आपको पता है वाई पच्चीस पे है, एक्स उससे पहले होता है चौबीस पे। एक्स बोला भाई मैंने, ई एक्स नहीं बोला यार, एक्स सिंपल एक्स, ये एक्स बोला है, ये कितने पे होगा, चौबीस पे होगा, ठीक है। ये चीज़ होगी। और एक चीज़ और आपको बताता हूँ, इधर लिख देता हूँ ना दिख रहा हो तो। एक आपको क्या याद रखना है, एक से लेके चालीस तक तो कम से कम आप स्क्वायर नंबर याद कर लो भाई, बहुत ज़रूरी है स्क्वायर नंबर। नंबर सीरीज में और मिसिंग नंबर में जो भी नंबर से रिलेटेड सवाल होंगे, स्क्वायर और क्यूब के बिना आप काम नहीं कर पाएंगे। एक से लेके एटलीस्ट बीस तक क्यूब नंबर याद कर लो, क्यूब नंबर, ठीक है। ये पॉइंट आपको तीन चीज़ें मैंने आपको बताई reasoning में याद करने के लिए, ए से लेके जेड तक के प्लेस वैल्यू, इसके थोड़ा आप याद कर लेंगे। एक से लेके चालीस तक स्क्वायर नंबर, एक से लेके बीस तक क्यूब नंबर। दो तीन बार आप कॉपी में लिखोगे ना पेन से तो आपको याद हो जाएंगे। देखो कुछ चीज़ें अगर आपको एक बार में चीज़ें नहीं याद होती, नहीं समझ में आती, तो आप पेपर में, पेपर पे, कॉपी पे पेन से बार बार लिख के ट्राई करिएगा, दो तीन बार चार बार में आपको चीज़ें याद हो जाएंगी। क्योंकि कुछ चीज़ें इतनी टिपिकल होती हैं, जब तक हम कॉपी पे ना लिखें, ना लिख के याद करें या ना लिख के प्रैक्टिस करें, तब तक हमें याद नहीं होती। पॉइंट क्लियर हुआ। अब आता हूँ मैं इसके नंबर सीरीज पे सवाल पे कैसे कैसे सवाल बनते हैं। पहला सवाल बहुत आसान होगा आपके लिए, जिससे कि थोड़ा आपको टेंशन ना हो कि यार ऐसे ऐसे सवाल भी पेपर में आते हैं। आते भैया सब तरह के सवाल हैं, वो देखना पड़ेगा कि आप कितना कर पा रहे हैं।
सवाल तो ऊपर निकलेगा, बिल्कुल नहीं निकलेगा ऊपर, यहीं पे आएगा, भागेगा कहाँ। मैंने अभी अभी आपको बताया, पहली बार बोर्ड पे पढ़ा रहा हूँ भैया, तो थोड़ी दिक्कतें आ सकती हैं बोर्ड के साथ, कभी पेन नहीं चलेगा, कभी आपका सवाल निकल जाएगा ऊपर की साइड, लेकिन हम उसको मैनेज करेंगे, ठीक है। सवाल पहला आपको ये दिया जाता है कि फाइंड द मिसिंग नंबर। बहुत आसान सवाल है, नंबर सीरीज का सबसे आसान सवाल। पाँच, दस, पंद्रह, बीस, फिर फिल इन द ब्लैंक, फिर तीस। अब आप मुझे ये बताओ इसके बीच में जो मैंने गैप दे रखा है क्या नंबर आएगा इसके बीच में। बहुत आसान सवाल है, थोड़ा सा आपको ये देखना है कि क्या इसमें कोई स्क्वायर नंबर दे रखा है, क्या इसमें कोई क्यूब नंबर दे रखा है, नहीं दे रखा। इसका मतलब कि सिंपल आपको क्या लगाना है, गैप चेक करेंगे आप। एक बार गैप चेक करके देखिएगा, फिर आपकी समझ में खुद ही आ जाएगा कि इसमें क्या लॉजिक है। अब देखो आप, जैसे मान लीजिए यहाँ लिखा है पाँच, दस, पंद्रह, बीस। क्या आपने पाँच का पहाड़ा नहीं पढ़ा कभी? भाई बचपन में पढ़ते आ रहे हो, अब तक पढ़ते आ रहे हो, रट गया होगा दिमाग पर, सोते सोते भी कुछ लोग गा देते हैं। तो सीधा वही है, पाँच दूनी दस, पाँच दिया पंद्रह, पाँच चौक बीस, पचम पच्चीस और पाँच छंग तीस, गुणा एक, गुणा दो, गुणा तीन, गुणा चार, गुणा पाँच, गुणा छः। ये तो हो गया आपका मल्टीप्लाई से। चलिए आपको मल्टीप्लाई से नहीं दिमाग में आया तो आप क्या कर सकते हैं, पाँच, दस, पंद्रह, बीस और फिल इन द ब्लैंक्स तीस। तो मैंने आपको क्या बताया, सबसे पहले आपको क्या देखना है, गैप देखना है। आप इसके गैप पे गए, आपने देखा यहाँ पे पाँच का गैप है, यहाँ पे पाँच का गैप है, यहाँ पे, यानी गैप जो चल रहा है देखो सेम गैप है। <clears throat> हमने देखा कि यहाँ पे पाँच का गैप है, यहाँ पे पाँच का गैप है, यहाँ पे पाँच का गैप है, तो नेक्स्ट नंबर भी पाँच का गैप ही आएगा। क्या हो गया यहाँ पे पच्चीस हो गया। नेक्स्ट मैं चेक कर लूँगा क्या ठीक है, हाँ जी बिल्कुल ठीक है, क्योंकि पच्चीस और पाँच तीस, तो आंसर क्या हो गया पच्चीस। आपको क्लियर हुआ पॉइंट। तो एक बात आपको और बता देता हूँ कि लास्ट नंबर से पीछे वाला नंबर पूछे, यानी लास्ट सेकंड नंबर अगर पेपर में पूछता है तो देखो कभी-कभी सवाल में दो आंसर बन जाते हैं। एक तो पाँच से लेके पच्चीस तक का लॉजिक लगेगा, जो आपका आंसर पच्चीस की जगह कुछ और आ सकता है। एक पाँच से लेके तीस तक लॉजिक लगेगा, जिसकी वजह से आपका आंसर पच्चीस ही आएगा। ऑप्शन में आपको दोनों दे रखे होंगे, तो आप क्या करें, जब भी आपको लास्ट नंबर दे रखा और उससे पहले का नंबर पूछा है तो आप लॉजिक शुरू से लेकर एंड तक चेक जरूर कर लें एक बार कि आपका सेम लॉजिक लग रहा ही लग रहा। उस वजह से बहुत सवाल गलत होते हैं और मैं आपको कई सवाल ऐसे कराऊंगा भी जिससे आपको लगेगा अरे आंसर तो ये होना चाहिए, लेकिन जब मैं आपको लास्ट नंबर से चेक कराऊंगा तो आपका आंसर गलत होगा। पॉइंट क्लियर? ठीक है भाई, सवाल क्या क्लियर हो गया पहला। अब आते हैं दूसरे सवाल पे। दूसरा सवाल भाई साहब आपके लिए ये दे रखा है, आप खुद करेंगे और बहुत आसान सवाल होगा। मैंने आपको अभी भी बताया कि अगर आपको स्क्वायर नंबर सारे याद हैं तो कोई आपको तकलीफ नहीं होगी। देखो फिल द सीरीज में क्या नंबर दे रखा है, दिख रहा है ना बराबर सबको? पच्चीस, तीस, छत्तीस, बयालीस, उनचास, twenty five, thirty, thirty six, forty two, forty nine में आपको नेक्स्ट नंबर फाइंड करना है। तो आप सबसे पहले क्या देखेंगे, अगर आपका गैप से सवाल बन रहा है तो गैप से करिए, लेकिन मैं आपको ज़्यादातर यही बताऊंगा कि आप गैप पे कम से कम जाएं। क्यों? क्योंकि गैप में कभी-कभी तो एक बार में आंसर आ जाता है फर्स्ट स्टेप में ही, कभी-कभी क्या होता है तीन स्टेप चार स्टेप तक लग जाते हैं जब आपका आंसर आता है, और डायरेक्ट हम उसको किसी नंबर से गुणा करके या गुणा करके कुछ नंबर को जोड़ने के बाद पहले स्टेप में ही हमारा आंसर आ सकता है। आप ट्राई करो क्या आंसर होगा इसका। हुआ? चलो मैं बता देता हूँ, खुद बता देता हूँ मैं। देखो कितना आसान सवाल था, आप खुद देखना। अभी अभी मैंने आपको बताया था कि भैया जहाँ भी आपको स्क्वायर नंबर दिखे पच्चीस, तीस, छत्तीस, बयालीस, उनचास, वहाँ आपको क्या करना है, सिंपल देखना है कि स्क्वायर नंबर है कि नहीं। नंबर टेढ़े तो नहीं लिखे जा रहे, बता देना किसी को ना दिखे तो, ठीक है। अब देखो आपने देखा यार पच्चीस तो दे रखा है, पाँच का स्क्वायर है, ये तो मुझे पता है, सीधे मैंने कर दिया पाँच का स्क्वायर, ठीक है। फिर मैंने देखा यार ये जो तीस मुझे नहीं पता अभी क्या, मैं छत्तीस पे आ जाता हूँ, भाई ये छः का स्क्वायर है, फोर्टी टू नहीं पता ये सात का स्क्वायर है। लेकिन मैंने ये देखा जब मैंने पच्चीस का स्क्वायर रूट लिया यानी पाँच लिया था तो उसका मल्टीपल तेईस दे रखा है, यानी यहाँ पे क्या कर सकता हूँ मैं, पाँच गुणा छः कर सकता हूँ, यानी बीस नंबर के नेक्स्ट नंबर से मल्टीप्लाई। सेम यहाँ पे स्क्वायर रूट छः था, इसके नेक्स्ट इसका मल्टीप्लाई इसमें भी छः सत्ती बयालीस कर सकता हूँ। अब इसका नेक्स्ट नंबर क्या है बता सकते हैं, कुछ लगा आपको? यानी स्क्वायर रूट के नेक्स्ट नंबर से मल्टीप्लाई, यहाँ पे सात है तो यहाँ पे सात गुणा आठ कर दूंगा, कितना हो गया फिफ्टी सिक्स। बताओ अगर आप इस सवाल को गैप से करेंगे तो आपको पता है गैप से कैसे कर पाएंगे। देखो पाँच का गैप, छः का गैप, फिर यहाँ छः का गैप, फिर यहाँ सात का गैप। अब आप क्या गैप सोचोगे यार, क्या नेक्स्ट गैप जाएगा, क्योंकि भैया यहाँ तो पाँच का है, यहाँ छः, छः, सात, नेक्स्ट आठ भी हो सकता है, सात भी हो सकता है, नौ भी हो सकता है, क्योंकि सेम गैप तो है नहीं। तो आपको क्या जाना है फिर, जिस तरह मैंने आपको बताया आप स्टेप बाय देखेंगे, यार ये स्क्वायर नंबर थे, क्या इससे कुछ इसका रिश्ता बन रहा है, रिश्ते सबसे बन जाते हैं, तो पाँच गुणा छः बन रहा था, इसका छः गुणा सात बन रहा था, इसका सात गुणा आठ बन जाएगा, छप्पन आंसर आ गया, राइट। बहुत आसान आसान है, आप बस ऐसी चीज़ों को समझेंगे, एक बार पढ़ेंगे तो आपको भी दिक्कत नहीं आएगी। अभी टाइम इसलिए ज़्यादा लगेगा क्योंकि मैं सबको समझाते हुए चल रहा हूँ। आप जब इसको दोबारा लगाएंगे तो इसका मतलब आपको क्या करना है, आपको ये देखना है कि मैं कितने कम टाइम में इसको कर पा रहा हूँ। आपको जितने में सवाल कराऊंगा अभी उस हिसाब से आपको टाइम देखना है कि आठ से दस मिनट लग रही है या नहीं लग रही, ठीक है।
अब आते हैं तीसरे सवाल पे। तीसरा सवाल देखिएगा आप। देखो जी भैया, पढ़ना तो आपको थोड़ा पड़ेगा मेहनत से, और चीज़ों को बार बार समझना पड़ेगा, प्रैक्टिस भी अच्छी खासी करनी पड़ेगी, तभी आप अच्छे मार्क्स पेपर में ला पाओगे। और टारगेट आपको पूरा रखना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आपका टारगेट पूरा नहीं होगा तब तक आप अच्छे नंबर लाने में आपको दिक्कत होगी, क्योंकि ऑलरेडी नंबर पूरे नहीं आ पाएंगे जितना आप टारगेट रखेंगे। बताओ भाई सवाल नंबर तीन, इसमें देखो क्या है। अभी हमने दो सवाल कैसे किए, फिल इन द ब्लैंक्स वाले, फिल द सीरीज, मतलब बीच में मिसिंग नंबर हमें था जो फाइंड करना था। इसमें आपको सारे नंबर दिए हुए हैं, इसमें आपको क्या फाइंड करना है, in the following given series which one is wrong, यानी इस सीरीज में कहीं पे एक जगह गैप फॉलो नहीं कर रहा है, जो गैप चलना चाहिए उसके अकॉर्डिंग है एक नंबर गलत दिया हुआ है। कौन सा नंबर गलत है, या तो इक्कीस या नौ या सोलह या बारह, इन चारों नंबरों में से एक नंबर गलत है। आपको फाइंड करना है, कैसे आप फाइंड करेंगे। ये देखो मिसिंग नंबर वाले से टफ है, क्योंकि यहाँ आपको जैसे ही आप लॉजिक लगाएंगे बीच में आपका लॉजिक फिल हो जाएगा। यानी एक तो पहले मान लीजिए इक्कीस गलत है, इक्कीस से आपका एक तो पहले नंबर लॉजिक गलत होगा, एक बाद में गलत होगा, या मान लीजिए नौ गलत है, एक छः गलत होगा, एक बारह गलत होगा, यानी एक नंबर आगे पीछे गलत होगा गैप। इस तरह आपको फाइंड करना। आप सबसे पहले क्या देखेंगे, कोई स्क्वायर नंबर है, क्यूब नंबर है, या गैप क्या है। बहुत आसान सवाल है, बहुत आसान सवाल। देखो अभी अभी मैंने आपको ऐसा सवाल कराया, आप अगर आप देख पा रहे हो तो, अगर आपने ध्यान से समझा हो तो मैंने अभी आपको ऐसा सवाल सेकंड वाला कराया हुआ है। अब देखो मैं आपको बताता हूँ, आप खुद कहेंगे यार क्या हम सवाल नहीं कर पाए। खुद देखो आप, अब देखो मैं यहाँ लिखता हूँ इसको, क्या नंबर था भाई, चार छः नौ बारह सोलह इक्कीस पच्चीस, और आपका एक मैं लिख दिया क्या, तीस। अच्छा अभी अभी मैंने आपको बताया, आपको याद है क्या बताया था कि भाई आप देखो पहले स्क्वायर नंबर, ये दो का स्क्वायर है, ठीक है, ये तीन का स्क्वायर है, कोई डाउट, ये चार का स्क्वायर है भैया, आपका ये पाँच का स्क्वायर है। फिर मैंने आपको क्या बताया था, अगर ये स्क्वायर नंबर नहीं दे रखे तो आपको क्या देखना था, इस नंबर का इससे क्या रिश्ता है। सेम सवाल है पहले वाला, ये इसका मल्टीपल है दो गुणा तीन, ठीक है, ये इसका मल्टीपल है तीन गुणा चार, यानी नेक्स्ट नंबर से गुणा, ठीक है, इसका मल्टीपल क्या आएगा, चार गुणा पाँच, यहाँ क्या दे रखा है बीस, इक्कीस दे रखा है, यानी क्या आएगा, बीस आएगा। यहाँ पे आप चेक कर लो अब, पाँच गुणा छः, यानी जो हमने स्क्वायर नंबर का स्क्वायर रूट लिया उसके नेक्स्ट नंबर से अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूँ तो मुझे नेक्स्ट नंबर फाइंड हो रहा है, मिल रहा है। बताओ तो क्या हमने क्या फाइंड किया था, वो कितना आसान बन गया सवाल। यानी हम ये नहीं देख पा रहे थे कौन सा नंबर गलत होगा, हमने सीधे लॉजिक लगाया, स्क्वायर रूट लिए, देखा नेक्स्ट नंबर से मल्टीप्लाई है उसके मल्टीपल है, तो इसका हमने चार से पाँच से गुणा की बीस आ गया, जबकि दे रखा था इक्कीस। तो आपको क्या पूछा था उसने, कौन सा नंबर इसमें रॉन्ग है, आपका आंसर क्या होगा, इक्कीस रॉन्ग है। क्या आएगा इसकी जगह? बीस आएगा जो मैंने लिखा है। ऐसे सवाल आपको पेपर में आते हैं। मान लीजिए आप पेपर में आप दिमाग नहीं लगा पा रहे, आप सोच ही नहीं पा रहे इसमें क्या लॉजिक लगाऊं, आप पता क्या देख रहे होते यार दो तीन दो तीन चार, गैप ही यहाँ गड़बड़ हो गया आपका। यहाँ पे दो का गैप था, यहाँ पे तीन का, यहाँ पे तीन का, यहाँ पे चार का, यहाँ पे पाँच, यहाँ पे चार, यहाँ पे पाँच, गैप ही सही से हो रहा आपका। तो मैंने आपको वही बताया अभी कि ज़रूरी नहीं है सारे सवाल आप गैप से कर पाओ। गैप से सवाल कभी-कभी टाइम वेस्ट कर देते हैं, कभी-कभी टाइम वेस्ट करने के बाद भी होते नहीं है। आपको डायरेक्ट ये सोच के चलना है कि यार मैं लॉजिक क्या लगाऊं, डायरेक्ट डायरेक्ट लॉजिक क्या लगाऊं, वो आपको सोच के चलना है, ठीक है। और वो आप कैसे ले आएंगे, मैं आपको मैं डायरेक्ट लॉजिक वाले सवाल ही आपको बताऊंगा। गैप वाले तो आसान होते हैं और गैप वाले सवाल मैं भी मैं लॉजिक से बताऊंगा आपको, कहूँगा नहीं कि आप गैप पे जाओ, ठीक है। अब चलते हैं हम चौथे सवाल पे, फोर्थ नंबर सवाल। आ जाओ भाई, चौथा सवाल बताऊं। मैं आपको ये दिखाना चाह रहा हूँ, देखो कैसे कैसे सवाल पेपर में बनते हैं, दिखने में कितने आसान लगते हैं और टिपिकल होते हैं बहुत ही ज़्यादा। अब बताओ आप इस सवाल में जैसे क्या है, इसमें रॉन्ग नंबर नहीं पूछा, इसने बोला कि हाँ नेक्स्ट नंबर क्या आएगा, क्या दे रखा है one seventy, one ninety eight, two twenty eight, two sixty, two ninety four. अब आप क्या करेंगे, इसको गैप से निकालेंगे, या अगर आपको पता हो गैप से ना निकाल के हम किसी और लॉजिक पे जाएं डायरेक्ट, तो हमें कोई दिक्कत नहीं होगी, फिर तो हम कम टाइम में कर लेंगे। एक बार आप चेक करो, अगर किसी को कोई डाउट आए, कोई समस्या आए, तो एक बार क्लास को ध्यान से समझे और बाद में मुझे बताए कि हमें यहाँ डाउट आ रहा था, ठीक है। देखो इस सवाल को हम दो तरह से कर सकते हैं। सबसे पहले जो मैं आपको गैप से बता रहा हूँ, दूसरा जो मैं आपको एक तरीके से बताऊंगा डायरेक्ट, कि डायरेक्ट आप कैसे पहुंच सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ गैप से। मान लीजिए मैंने गैप से ही आपको बताता हूँ। यहाँ आपने देखा कितने गैप है भाई, एक मिनट, यहाँ आपने देखा कितने का गैप है, यहाँ आपका गैप है कितने का, ट्वेंटी एट का, ठीक है। यहाँ कितने गैप है, तीस का। यहाँ कितने का है भाई, थर्टी टू। यहाँ कितने का है, अट्ठाईस, तीस, बत्तीस, चौंतीस, थर्टी फोर। तो आपको ये पता लग गया कि यार दो दो गैप है, अट्ठाईस प्लस दो तीस, तीस प्लस दो बत्तीस, बत्तीस प्लस दो चौंतीस। एक लाइन और लिख देता हूँ जैसे कि आपको और तकलीफ ना हो समझने में। दो, यहाँ पे दो, नेक्स्ट क्या आएगा, यहाँ पे दो आप लोगे, चौंतीस और दो छत्तीस, छत्तीस और दो सौ चौरानवे कितना हो गया, तीन सौ तीस। कौन सा ऑप्शन दे रखा है? D. D is the right answer. ठीक है भाई, तो इसको हम ऐसे नहीं कर सकते क्या? आपको गैप से ज़्यादा अच्छा लगेगा? आप इसको ऐसे नहीं कर सकते, 170, 198, 228, 260, 294। मैंने इसलिए अभी आपको शुरू शुरू में बताया था कि आपको क्या रखना है, स्क्वायर नंबर जरूर याद करने हैं। आपको पता है तेरह का स्क्वायर कितना होता है? 169, ये हो गया। चौदह का कितना होता है? एक सौ छियानवे प्लस दो। पंद्रह का सबको पता होगा भाई, दो सौ पच्चीस होता है। पंद्रह का स्क्वायर प्लस तीन। तो हमने क्या पाया भाई यहाँ पे? स्क्वायर नंबर में एक एक का इंक्रीमेंट, प्लस नंबर में एक एक का इंक्रीमेंट। एक लाइन में हो जाएगा सवाल, इसे देखना। तेरह चौदह पंद्रह हमें पता लग गया, ये सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन प्लस चार, सत्रह का स्क्वायर दो सौ नवासी प्लस पाँच। नेक्स्ट क्या आएगा भाई? तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह, अठारह का स्क्वायर तीन सौ चौबीस प्लस छः, तीन सौ तीस। अब आप मुझे खुद बताओ, क्या आप ऊपर वाले मेथड पे जाओगे नीचे वाले पे जाओगे? आप देखो इसको कर लोगे, आपको आसान लग रहा होगा, लेकिन आप खुद देखो, पहले आप सिंगल गैप लोगे फिर डबल गैप लोगे फिर उसको जोड़ के निकालोगे, तो आपको लगता है इससे ज़्यादा टाइम हमें इसमें लगा। आपको ये टिपिकल जरूर लग रहा होगा, लेकिन भैया टिपिकल चीज़ ही बाद में जाके आसान होती है। पहले आपको थोड़ा सा टिपिकल समझना पड़ेगा, फिर आप जैसे सवाल करोगे वैसे वैसे आपके दिमाग में फिर यही चीज़ आएगी, फिर ये नहीं आएगी, क्योंकि इससे आप कम टाइम में कर पाओगे। आपको स्क्वायर नंबर याद है, हो सकता है कि यहाँ माइनस होता है, यहाँ माइनस होता है, यहाँ माइनस होता है, या एक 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 ही नंबर होता है, इंक्रीज नहीं होता प्लस वाला नंबर। सब तरह से क्लियर आपको होगा, लेकिन आपको खुद देखो, आप उसमें अपने तीन स्टेप में सवाल निकाला है। एक बार पहले गैप देखा, फिर दूसरा स्टेप देखा, दो स्टेप में निकला, फिर जोड़ के लिखा, यहाँ पे आपका डायरेक्ट आ गया। समझे आप भाई, आपको ऐसे करने हैं सवाल, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट सवाल पे, बहुत डिफरेंट टाइप का सवाल होगा। सवाल नंबर पाँच। देखो अगर किसी को लगे कि थोड़ा सा मुझे समझ में कम आ रहा है या अच्छा आ रहा है तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जिसको कम आ रहा है उसको भी आएगा, वो बेचैन ना हो, परेशान ना हो, सब उसकी समझ में आएगा और पेपर में भी अच्छा कर पाएगा वो, ठीक है। सवाल नंबर पाँच बताओ भाई, फिल the series पाँच छः चौदह तेईस सतासी के बाद नेक्स्ट नंबर आपका क्या आएगा? आपको सवाल बड़े वैसे मिलेंगे, क्योंकि आसान सवाल तो आप खुद कर लेते हैं, आप कहेंगे बड़े अजीब सवाल है। पेपर में सवाल भैया आए हुए हैं और ऐसे ही सवाल पेपर में आजकल आ रहे हैं।
पाँच क्या लिखा है, छः चौदह तेईस सतासी के बाद नेक्स्ट नंबर क्या आएगा? दो सौ बारह, एक सौ बारह, एक सौ बाईस, एक सौ तीन। क्या आप इसमें गुणा करके कुछ नंबर फाइंड कर पा रहे हैं? गुणा एक प्लस एक, गुणा दो प्लस दो, लेकिन चौदह तिया बयालीस नहीं हो रहा है यहाँ पे, क्योंकि चौदह के बाद नंबर तेईस दे रखा है। तो इसमें आपको देखना पड़ेगा क्या क्या गैप से कोई लॉजिक बन रहा है। देखो गैप अगर आप निकालोगे ना तो जरूरी नहीं है गैप सिंपल हो, हो सकता है गैप में भी स्क्वायर नंबर का गैप हो, क्यूब नंबर का गैप हो, स्क्वायर नंबर में कुछ नंबर प्लस या माइनस हो सकता है। चलो मैं बता देता हूँ इस सवाल को देखो कैसे करेंगे। भैया मेरे आपने देखा यार, एक तो है गैप कम है, अगली बार से क्या करेंगे ऑप्शन और सवाल के बीच में थोड़ा गैप लेके आएंगे। ये कैसे घूम गया, कोई बात नहीं, हम इसको टेढ़ा ही करेंगे आज। ओहो ये तो बहुत ही स्मूथ है, ये तो ऐसे घूम रहा है जैसे पृथ्वी घूम रही है। ठीक है, अब आते हैं इस सवाल पे। देखो हमने देखा यहाँ पे क्या गैप है, एक का गैप है। यहाँ पे कितने गैप है, आठ का गैप है। यहाँ पे नौ, यहाँ पे कितना गैप है, यहाँ पे कुछ ज्यादा ही गैप है, सिक्सटी फोर। अब देखो मैंने गैप से क्यों बताया इस सवाल, क्योंकि मैंने ये देखा, सबसे पहले मैंने क्या देखा, अच्छा पहले आपको वो बताया तो आप सोचेंगे आपने गैप से क्यों लिया। मैंने सबसे पहले क्या देखा यार, गुणा एक प्लस एक हो रहा है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ गुणा दो प्लस दो हो रहा है, क्या यहाँ पे गुणा तीन प्लस तीन हो रहा है? गुणा तीन प्लस तीन नहीं हो रहा, इसका मतलब हमारा ये वाला लॉजिक यहाँ फेल है। फिर मैं नीचे गैप पे आ गया, अब मैंने गैप से निकाला तो मैंने गैप से क्या देखा यार, ये दो की क्यू होता है, ये तीन का स्क्वायर होता है, ये चार की क्यू होता है, ये एक का स्क्वायर होता है, यानी square cube square cube, next क्या आएगा पांच का स्क्वायर, यानी इसमें पच्चीस में जोड़ दूंगा, पच्चीस सतासी एक सौ बारह। बताओ भैया कोई तकलीफ हुई आपको करने में? आप इस लॉजिक से गए, क्या आपका लॉजिक यहाँ पे फॉलो कर रहा है? नहीं कर रहा, यानी ये लॉजिक आपका गलत। आप नीचे आए, एक आठ नौ चौंसठ, एक का स्क्वायर दो की क्यूब, तीन का स्क्वायर चार की क्यूब, पाँच का स्क्वायर आ जाएगा नेक्स्ट नंबर। ये स्क्वायर है, आप इसको स्क्वायर करिएगा थोड़ा, अगर आपको लग रहा हो डिफरेंट, ये स्क्वायर है, स्क्वायर यहाँ लिख देता हूँ दोबारा पच्चीस, आपको लगे नहीं कि डिफरेंट, पाँच का स्क्वायर है, इसको आप रफ कर लो क्योंकि ये आपका काम का नहीं है यहाँ पे। ठीक है जी भैया, सवाल क्लियर हुआ। पाँच नंबर सवाल एक सौ बारह कैसे आंसर आया? तो हमें सारी चीज़ें पता होनी चाहिए कि गैप से सवाल में टाइम ज़्यादा लगेगा तो हम शॉर्ट वाले मेथड में जाएंगे, फिर देखेंगे शॉर्ट वाला मेथड भी अप्लाई नहीं हो रहा, फिर हम गैप में जाके देखेंगे गैप में क्या मेथड से सवाल हो रहा है। जो गैप दे रखा है सिंपल गैप है, स्क्वायर नंबर का गैप है, क्यूब नंबर का गैप है, या दोनों दे रखे हैं अल्टरनेट। ठीक है जी, अब हम चलते हैं सवाल नंबर छः पे।
सवाल छह भैया, बहुत टिपिकल सवाल, बहुत डिफरेंट सवाल है। सवाल नंबर छह बताइएगा। बहुत देखो दिखने में कैसा लग रहा है, अजीब सा सवाल है। छह छह बीस बीस, अब बताओ आप क्या आएगा। आपको आसान कब होता, जब मैं एक नेक्स्ट नंबर दे देता, आप बोलते उसका नेक्स्ट वो सेम आ जाएगा, लेकिन अभी तो इसका नेक्स्ट आपको फाइंड करना है। बताओ, find the missing number six comma six comma twenty comma twenty. इसमें और भी सवाल बन सकते हैं सेम नंबर के, दो यहाँ लिख देगा सेम, फिर दो यहाँ लिख देगा सेम, फिर नेक्स्ट पूछेगा। देखो मैं बता देता हूँ इसको किस टाइप का अजीब सवाल था ये। आप पता आपके देखोगे, आप इसके बीच गैप देखोगे, जीरो गैप है, फिर यहाँ चौदह गैप है, फिर यहाँ जीरो गैप है, चौदह गैप करोगे, बीस और चौदह चौंतीस, ऑप्शन में है नहीं है, यानी आपका चौंतीस तो आंसर है ही नहीं। अब देखो इसको कैसे करेंगे, छः छः बीस बीस, नेक्स्ट नंबर। भैया छः का आप देखो क्या फैक्टर हो सकता है। मैंने आपको क्या बताया था, लॉजिक जो बनते हैं नंबर सीरीज के सवाल में, एक तो स्क्वायर आपको याद होनी चाहिए, एक्स का स्क्वायर प्लस एक्स भी हो सकता है, एक्स का स्क्वायर माइनस एक्स भी हो सकता है, एक्स की क्यूब प्लस एक्स भी हो सकता है, एक्स की क्यूब माइनस एक्स भी हो सकता है, यानी स्क्वायर में प्लस एक्स, स्क्वायर में माइनस एक्स, क्यूब में प्लस एक्स, क्यूब में माइनस एक्स। ये जो सवाल था इसमें हमारा ये वाला लॉजिक लगेगा, ये भी लगेगा और ये भी लगेगा, दोनों लगेंगे इसमें। अगर छः को मैं लिखता हूं तो छः को मैं कैसे लिखूंगा कि दो का स्क्वायर प्लस दो, दो दूनी चार और दो छः, दो मिट गया, हमने दोबारा लिख दिया। तीन का स्क्वायर नौ और माइनस तीन, ये मैं यहाँ पे भी दो का स्क्वायर प्लस दो कर सकता हूँ, लेकिन उस हिसाब से आगे का नंबर फाइंड नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि जब दोनों का लॉजिक सेम रखूंगा तो फिर इन दोनों का सेम होगा, आगे मुझे क्या पता लगेगी। मैं गैप फाइंड करूंगा, नंबर पता लगाऊंगा कि जो सीक्वेंस चल रहा है वो क्या नंबर का सीक्वेंस है, तभी तो नेक्स्ट नंबर बता पाऊंगा। ठीक है, अब आता हूं मैं इस पे, ये चार का स्क्वायर प्लस चार कितना हो गया बीस, दो तीन चार, यहां पे क्या आएगा पांच का स्क्वायर माइनस पांच। समझ में आया भाई आपको? स्क्वायर चल रहा है लगातार दो तीन चार पांच, जिस नंबर का स्क्वायर कर रहा हूं एक बार प्लस एक बार माइनस, एक बार प्लस एक बार माइनस। अब देखो आपको क्या पता लगा, लगातार नंबर चल रहे हैं कंटिन्यूस, यहाँ पे छह का स्क्वायर आ जाएगा। इवन नंबर में क्या चल रहा है प्लस, तो यहाँ पे मैं प्लस कर दूंगा। छह का स्क्वायर छत्तीस और छह बयालीस, forty two is the right answer. क्या आप इस सवाल को गैप से कर पाते? क्या आप इस सवाल को किसी नंबर से गुणा करके कर पाते? गैप से तो कभी नहीं कर पाते। इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि आप सारे सवालों में गैप पे ना जाएं, क्योंकि आजकल पेपर में जो सवाल पूछे जा रहे हैं वो नॉर्मल सिंपल गैप पे आ ही नहीं रहे। अगर गैप पे भी होंगे ना, तो जैसे मैंने पिछला सवाल आपको बताया था, स्क्वायर दे सकता है, क्यूब दे सकता है, या गैप अगर देगा ना तो कुछ नंबर का गुणा कर देगा, उसमें प्लस माइनस कुछ नंबर कर देगा, फिर नेक्स्ट गैप में कुछ नंबर से गुणा कर देगा, फिर कुछ नंबर प्लस माइनस कर देगा। यानी सिंपल गैप वाले सवाल नहीं आ रहे। जो पहला सवाल मैंने आपको कराया था जिसमें सिर्फ प्लस पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच का गैप था। ठीक है भैया, समझ में आया आपको? सिंपल गैप के सवाल तो मिलेंगे नहीं, आपको पढ़ना इसी तरह पड़ेगा, इसी तरह के सवाल करने पड़ेंगे, तो आपको अच्छा भी लगेगा, कुछ नया सीखने को मिलेगा, क्योंकि आसान तो आप खुद कर लेते हो और खुद कर चुके हो, पेपर में भी आप करे आते हो। करना क्या है आपको, आसान से टिपिकल कैसे पहुंचना है, जो पेपर में टिपिकल सवाल आ रहा है वो हमें कैसे अटेम्प्ट करनी है। ठीक है जी, अब आते हैं हम सवाल नंबर सात पे। सवाल सात बताइएगा भाई साहब, क्या जवाब होगा? खत्म नहीं होगा, आप टेंशन मत लो, ऊपर सवाल नहीं जाएगा, मैं उसको नीचे पकड़ लाऊंगा। बताइए। शुरू में मैंने आपको बताया था कि स्क्वायर के साथ साथ आपको क्यूब नंबर याद होनी चाहिए। सिंपल बीस तक बताए थे, बीस तक क्यूब करना कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। चार पांच बार आप कॉपी में लिखोगे आपको याद हो जाएंगे। एक भाई साहब पूरे दिन इंस्टा चलाते रहते हैं, इंस्टा के मालिक टाइप हो रखे हैं वो दिन भर। चलिए इस सवाल पे आते हैं। अब देखो इस सवाल को आप कैसे अप्रोच करोगे भैया? गैप से आप इसको कर पाओगे? गैप से भी कर सकते हो, लेकिन बहुत लंबा पड़ जाएगा, क्योंकि जिस हिसाब से आप गैप निकालोगे तीन सौ बयालीस से चार सौ बयालीस, सौ और अट्ठावन, एक सौ अड़सठ का गैप आएगा, दूसरे में फिर डिफरेंट दो सौ सोलह के आसपास गैप आएगा, बहुत लंबा पड़ जाएगा गैप से। कर सकते हो लेकिन गैप से बहुत डिफरेंट होगा सवाल, बहुत टिपिकल बन जाएगा। आप एक एक बार माइनस करके लिखोगे, फिर नेक्स्ट उसमें ऐड करोगे, बहुत टिपिकल है। तो क्यों ना आप सिंपल मेथड पे आए, जो मैंने आपको बताया कि स्क्वायर के साथ साथ आपको क्या याद करना है भैया, क्यूब। और क्यूब याद करना कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। सेम सवाल था, क्या आपको सात की क्यूब याद है? तीन सौ तैंतालीस होती है। आठ की क्यूब याद है? पाँच सौ बारह होती है। नौ की क्यूब याद है? सात सौ उनतीस होती है। दस की क्यूब हजार, ग्यारह की क्यूब तेरह सौ इकतीस, बारह की क्यूब सत्रह सौ अट्ठाईस और तेरह की क्यूब यहां लिख देता हूं इधर कितनी होगी? तेरह क्यू सत्ताईस चौवालीस, ठीक है जी, यही होगी ना, क्योंकि सत्रह अट्ठाईस इसकी होगी, दो दो तीन तीन होती है सत्ताईस, नहीं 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 सत्ताईस चौवालीस नहीं होगी, इसकी होगी इक्कीस सत्तानवे, टू वन नाइन सेवन, क्योंकि लास्ट में सेवन आएगा, two one nine seven, two one nine seven होगा, ठीक है। अब देखो आप, लेकिन यहाँ तो आपको इतनी जरूरत ही नहीं है, यहाँ जरूरत ही नहीं है, फिर भी मैं आपको बता दिया, कोई बात नहीं। देखो अब आपने देखा है यार ये सात की क्यू तीन सौ तैंतालीस होती है, एक नंबर कम दे रखा है, तो सात की क्यू माइनस एक, आठ की क्यू पाँच सौ बारह होती है, आठ की क्यू माइनस दो, नौ की क्यू सात सौ उनतीस होती है माइनस तीन, दस की क्यू हजार माइनस चार, ग्यारह की क्यू तेरह सौ इकतीस माइनस पाँच, बारह की क्यू सत्रह सौ अट्ठाईस माइनस छः, सत्रह सौ बाईस जो आंसर इसका आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन है? डी। बताओ, आपको सेकंड्स नहीं लगेंगे सवाल करने में, सेकंड्स में आप कर दोगे सवाल, लेकिन क्यूब स्क्वायर और जो मैं तरीका आपको सवाल बता रहा हूँ उस तरह आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा, समझना पड़ेगा हम कैसे अटेम्प्ट करें, ठीक है जी। अब चलते हैं नेक्स्ट सवाल पे। Find the wrong number in this series. अच्छा, ये जो सवाल आपको दिया हुआ है इसमें ये नंबर फाइंड नहीं करवा रहा, एक रॉन्ग नंबर दिया हुआ है इस सीरीज में, वो फाइंड करवा रहा है कि इसमें कौन सा रॉन्ग नंबर है। यानी इस सीरीज में जो गैप है बीच में, उस गैप की सीक्वेंस से नंबर सही नहीं दे रखे। बताइएगा फिर आप क्या नंबर आएगा। क्या सवाल है? Three, one point five, one point five, two point five, four point five, eleven point two five. देखो चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन चारों में से कोई एक नंबर गलत है, यानी या तो इलेवन पॉइंट टू फाइव लास्ट वाला नंबर, एक उससे पहले वाला फोर पॉइंट फाइव, एक उससे पहले वाला टू पॉइंट फाइव, एक उससे पहले वन पॉइंट फाइव, यानी ये दोनों नंबर ठीक है, ये कंफर्म है, ये नंबर दोनों ठीक है। अब देखते हैं क्या लॉजिक है। देखो इसमें आप एक चीज़ याद रखना हमेशा कि अगर आपको पहला नंबर जो दिया हुआ है नेक्स्ट नंबर उससे आधा दे रखा है, तो समझ लो उसमें पक्का वन पॉइंट फाइव की मल्टीप्लाई हो रखी है, और फिर सेम नंबर दे रखा है यानी पॉइंट वन दे, इन फिर इसमें इंटू वन की मल्टीप्लाई यानी इंटू वन होगा और सेम सवाल ऐसे ही बनेगा। देखो मैं आपको यहीं बताता हूँ डायरेक्ट, अगर तीन से वन पॉइंट फाइव है तो क्या होगा, यहाँ पे गुणा पॉइंट फाइव होगा, तभी तो भाई आधा आएगा। यहाँ पे गुणा एक होगा तभी तो ये आएगा। यानी अब मुझे क्या पता लग रहा है, यानी पॉइंट फाइव फिर उससे आधा बढ़ गया, फिर इससे आधा बढ़ेगा तो क्या आएगा, इंटू वन पॉइंट फाइव। और मुझे पता है, यानी पॉइंट को मान ही नहीं रहा मैं, पंद्रह पंद्रह गुणा करता हूं कितना आता है दो सौ पच्चीस, यहाँ क्या दे रखा है ढाई सौ, टू पॉइंट फाइव जीरो, तो यहाँ पे टू पॉइंट टू फाइव आएगा, यानी टू पॉइंट फाइव रॉन्ग नंबर है। कौन सा ऑप्शन है, सी। बस इतना ही सवाल चेक करूंगा, मुझे कंफर्म लग गया पता कि अगर मैं गुणा दो करता हूं भाई, आधा आधा मैंने जोड़ा है, गुणा दो कर दूंगा साढ़े चार आ जाएगा, फिर गुणा ढाई कर दूंगा इलेवन पॉइंट टू फाइव आ जाएगा। कुछ लगा इस सवाल में? सेकंड्स नहीं लगे आपको करने में, बताओ समझ में आया? यानी मैंने आपको क्या बताया कि अगर पहले नंबर के बाद सेकंड नंबर उसका आधा दिया हुआ है और फिर सेम नंबर थर्ड वाले नंबर पर दिया हुआ है, तो आप समझ जाइए कि पहले नंबर का आधा सेकंड नंबर और सेकंड इंटू वन करके थर्ड नंबर में दिया हुआ है। तो हमें ये सवाल करने में बहुत आसानी होती है। बहुत सवाल पेपर में बनते हैं, फोर टू टू दे देगा, सिक्स थ्री थ्री दे देगा, तो क्या करना है आपको, पहले पॉइंट फाइव फिर इंटू वन। ठीक है जी। अब आते हैं सवाल नंबर नौ पे। सवाल नौ बहुत आसान सवाल आपके लिए। तीन सत्रह तीन सात सत्रह उनतालीस पिचासी। क्या आपको ये नहीं लग रहा नंबर देख के कि जो पहला नंबर है उसके जस्ट डबल के पास सेकंड नंबर है, फिर उसके डबल के पास थर्ड नंबर है, फिर उसके डबल के पास फोर्थ नंबर है। देख लेते हैं, देखो सवाल टिपिकल तो नहीं है खैर इतना। अब तीन से सात जाना, अगर मैं गैप से करता हूं, कुछ लग रहा है आपको गैप से हो पाएगा? यहाँ चार का गैप है, यहाँ दस का, यहाँ आपका इक्कीस का गैप है, नहीं इक्कीस का नहीं बाईस का गैप है, यहाँ उनतालीस उन्नीस अठहत्तर, यहाँ आपका गैप छियालीस का नहीं, गैप से तो नहीं, या फिर होगा तो दो तीन स्टेप लेगा, हम डायरेक्ट करते हैं। देखो तीन से सात पहुंचना है मुझे, तो भैया मैं कर देता हूँ गुणा दो प्लस एक, ठीक है, दिख रहा है गुणा दो प्लस एक। अब सात से सत्रह पहुंचना है, गुणा दो प्लस तीन, ठीक है, ठीक है। अब मान लीजिए आपके दिमाग में क्या आएगा, आपके दिमाग में आया कि जी मैं तो गुणा तीन माइनस दो करूंगा, ठीक है भैया आप गुणा तीन माइनस दो कर लो, फिर यहाँ करूंगा मैं गुणा तीन माइनस चार करूंगा, ठीक है आप कर लो। फिर आपने यानी एक एक नंबर बढ़, देखो तीन से गुणा हो रही है, गुणा तीन गुणा तीन, यहाँ पे गुणा तीन किया मैंने कितना आ गया इक्यावन, लेकिन यहाँ पे उनतालीस और ग्यारह, यहाँ तो बारह माइनस हो रहा है, तो फिर यहाँ गैप बिगड़ गया ना, दो दूनी चार दूनी आठ आना चाहिए था, यानी यहाँ पे हमारा गैप बिगड़ गया, और उनतालीस दिया करूंगा तो एक सौ बीस आ जाएगा, एक सौ बीस यानी एक सौ सत्रह आएगा।
यहाँ आपका गैप बिगड़ जाएगा, इसलिए आपको फिर इस वाले लॉजिक पे ना जाके आप किस पे जाएंगे, यानी हमारा ये लॉजिक फिर यहाँ पे गलत होगा। हम किस पे जाएंगे, अब इसको यहाँ से काटेंगे, हम जाएंगे किस पे, नीचे वाले पे। सत्रह दूनी चौंतीस प्लस पाँच, उनतालीस दूनी अठहत्तर प्लस सात, पिचासी दूनी एक सौ सत्तर और प्लस क्या आएगा भैया, एक तीन पाँच सात। और नंबर है देखो, पहला तीसरा पांचवा सातवां नौवां, तो पिचासी दूनी एक सौ सत्तर और नौ एक सौ उन्यासी। D is the right answer. एक बात मैं आपको और बता देता हूं, जैसे यहाँ पे एक तीन पाँच सात था, अगर आप और नंबर का यूज कर रहे हैं तो देखो एक तीन पाँच सात नौ आएगा, और अगर आपको सीरीज दो तीन पाँच सात दे रखी है तो फिर ग्यारह आएगा, नौ नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि ये प्राइम नंबर हो जाएंगे। इससे बहुत कंफ्यूजन आपका आंसर बनता है। ऑप्शन में नौ वाला भी दे रखा हो, ग्यारह वाला भी दे रखा होगा। आपको क्या देखना है, अगर शुरुआत एक से है तो नौ आएगा, दो से है तो ग्यारह आएगा, बाकी तीन नंबर सेम है, तीन पाँच सात तीन पाँच सात। ये प्राइम नंबर है या ऑड नंबर है, ठीक है, क्लियर ये हो गया। अब आते हैं सवाल नंबर दस पे। ये बताओ भाई, ये तो बहुत आसान सवाल है, इसमें मैं आपको हिंट दे देता हूँ। इसमें आपको हिंट, इसमें दो सीरीज लग रही हैं, दो इसमें गैप लगेंगे अलग अलग। क्या नंबर है? Eighty four, fourteen, twenty eight, seven, twenty eight, fill in the blanks eighty four. चलो मैं बता देता हूँ आपको। देखो सबसे पहले तो अगर आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है इसमें, तो इसमें सिमेट्रिक सीरीज बन रही है, सात अट्ठाईस चौदह, ओहो हो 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 हो, बहुत खिसक रहा है सवाल। सात अट्ठाईस चौदह चौरासी, सात अट्ठाईस चौदह चौरासी, यहाँ पे आप चौदह टिक कर दो, आंसर करेक्ट। बस सिमेट्रिक थी, आधा इधर सेम आधा उधर सेम है। बाकी आपको तरीका बता देता हूँ क्या था। देखो चौरासी चौदह अट्ठाईस सात अट्ठाईस और चौरासी, अब आपको ये देखना है कि मैं चौरासी से चौदह पे कैसे पहुंचूंगा, बताओ। आधा नंबर है इसका, आधे से आधा है, नहीं है, क्या है, डिवाइड अगर मैं कर दूं यहाँ पे डिवाइड सिक्स, क्योंकि मैंने आपको बताया था नंबर सीरीज में प्लस माइनस गुणा भाग सब लॉजिक लगेंगे, square cube square root cube root वो भी लगेंगे, odd number prime number even number और डिजिटल सम। भागे छः हो गया, यहाँ पे क्या है चौदह से अट्ठाईस गुणा दो। मैंने आपको क्या बताया था कि इसमें दो लॉजिक लग रहा है, एक डिवाइड का लगेगा एक गुणा का लगेगा। अब मैं अट्ठाईस से सात पर कैसे पहुंचूंगा, डिवाइड फोर, सात से अट्ठाईस पे कैसे पहुंचूंगा, गुणा चार। अब यहाँ पे क्या लेके आऊं मुझे ये देखना है। तो मैंने क्या देखा यार, पहले डिवाइड फिर गुणा, फिर डिवाइड फिर गुणा, यानी ये कंफर्म हो गया, यहाँ पे डिवाइड आएगा। आएगा क्या, छः चार, डिवाइड वाला देखूंगा, डिवाइड वाला दो कम हुआ, यहाँ पे दो कम हो जाएगा, यानी छः से चार हुआ, चार से दो हो जाएगा, चौदह यहाँ पे आंसर आ जाएगा, चौदह। गुणा में क्या था, गुणा दो गुणा चार, दो दो इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पे गुणा दो इंक्रीज होगा कितना आ जाएगा छः, यानी चौदह छक्के चौरासी। तो जो डिवाइड वाला पार्ट था उसमें दो दो डिक्रीज हो रहा था, और जो डिवाइड वाला पार्ट था और जो गुणा वाला पार्ट था उसमें दो दो इंक्रीज हो रहा था। पॉइंट क्लियर हुआ आपको? बाकी अगर आप इस तरह ना करते, अगर आपको डायरेक्ट पता होता ना तो आप सिमेट्रिक देखते, सात चौदह इक्कीस अट्ठाईस, सात चौदह एक, सात अट्ठाईस, सात अट्ठाईस चौदह चौरासी, सात अट्ठाईस चौदह चौरासी, सिंपल सवाल था जो कि आपको इसकी भी करने की जरूरत नहीं थी। फिर तो कितना आसान सवाल हुआ, चौदह इसका राइट आंसर आ गया। ठीक है, नेक्स्ट सवाल पे चलें भाई, अभी तो दस सवाल हुए हैं, कुछ और कर लेते हैं। अब आते हैं सवाल नंबर ग्यारह पे। सवाल बहुत तगड़ा सवाल है भाई ये वाला सवाल नंबर ग्यारह, जिस को भी ये आ गया ना करना तो समझ लो कि वो एफसीआई निकाल लेगा, क्योंकि ये सवाल एफसीआई में आया हुआ था और एफसीआई के फॉर्म अभी आए हुए हैं, आप एफसीआई का फॉर्म भर सकते हो। बहुत अच्छा पेपर आता है एफसीआई का और बढ़िया जॉब है एफसीआई की। अगर आप जिस बच, किसी बच्चे ने भी एफसीआई का फॉर्म नहीं भरा है अभी तो भर दे, वैकेंसी जरूर कम है लेकिन आपको तो एक चाहिए, आप भर दीजिए। हुआ भाई किसी से? अभी तो हो ही नहीं रहा यार, ट्राई करो। हाँ भाई सेवेंटी सेवन में बोल देता हूँ एक बार सवाल, फोर्टी नाइन, थर्टी सिक्स और एट्टीन।
फिफ्टीन ऑप्शन है, थर्टीन ऑप्शन में है, नाइनटीन है, एट है। सवाल बहुत डिफरेंट टाइप का है, अगर आप कर पाएंगे इसको तो। इसमें कोई गैप का आपका लॉजिक नहीं है, कोई इसमें डिवाइड, जो आप गैप निकालोगे वो तो कुछ है ही नहीं, अब से ही समझ लो। चलो मैं बता देता हूँ, आप, आपसे हो गया सवाल ये, कोई इतना आसान सवाल तो था नहीं। ये आपका एफ सी आई के सवाल तो देखो, अगर आप इसको गैप से करते हो तो आपको लगता है गैप से निकाल पा लो। कितना गैप है यहाँ पे? अट्ठाईस का गैप है, यहाँ पे तेरह का गैप है, यहाँ पे आपका अट्ठारह का गैप है। यानी पहले आपको माइनस अट्ठाईस करना पड़ेगा, फिर माइनस तेरह करना पड़ेगा, फिर माइनस अट्ठारह करना पड़ेगा। यानी जो गैप आ रहा है वो सीक्वेंस नहीं है। आपके दिमाग में क्या आएगा, भाई डिजिटल सम तो नहीं है। भैया अगर डिजिटल सम होता तो माइनस चौदह होता, यहाँ माइनस तेरह होता, यहाँ, यहाँ तो ठीक है, यहाँ माइनस नौ होता, सत्ताईस होना चाहिए था यहाँ, वो भी नहीं है। तो एक लॉजिक क्या है, डिजिट का मल्टीप्लाई करके, जैसे सतहत्तर से उनचास आया है ना, मैं इसको यहाँ लिखता हूँ बढ़िया तरह से, जिससे कि आपको सबको क्लियर समझ में आए। और देखना कितना अजीब सवाल था ये, यानी जितना आसान लगता है एफ से उतना आसान है नहीं निकालना। तो देखो इसके बीच में जो गैप है ना भैया, जो नेक्स्ट नंबर आया है सात सात का गुणा करके आया है, गैप नहीं, ये जो नेक्स्ट नंबर आया है ये इसकी गुणा करके आया है, सत्तू सत्तू उनचास, सत्तू। यहाँ पे क्या आएगा, चार गुणा नौ, चार निम छत्तीस। मैं एरो लगा देता हूं यहाँ पे, जिससे कि आपको पता लगे नेक्स्ट नंबर ऐसे आया। इसमें कैसे आएगा, तीन गुणा छह, तीन छिंग अठारह। अब तो आपको पता लग ही गया क्या आएगा नेक्स्ट नंबर। अब अठारह के डिजिट का मल्टीप्लाई कर दो, एक अट्ठे आठ, यानी eight is the right answer. बताओ अब आपने देखा कि अगर ये सवाल आपके पेपर में आ जाए सीजीएल में तो आप कैसे करेंगे, क्योंकि ऐसा नहीं है कि सीजीएल के अलग सवाल हैं, एफसीआई के अलग सवाल हैं, सीपीयू के अलग सवाल हैं, सवाल वही सब घूमनी है। सीएचएसएल में कोई सवाल कहीं किसी का आ जाता है, कोई कहीं किसी का आ जाता है, इसलिए आपको सारी चीज़ें कवर करनी पड़ेंगी। ये नहीं कि आपने सिर्फ सीजीएल के प्रीवियस, प्रीवियस ईयर कर लिए, या सीएचएसएल का पेपर आपने सीएचएसएल प्रीवियस ईयर कर लिया, सीपीयू का देने जा रहा है, आपने कहा जी मैंने तो पिछले पाँच साल के सीपीयू कर लिए हैं, पता लगा उसमें इक्कीस सवाल या चार तो सीजीएल के थे जो कभी सीपीयू में आए नहीं थे, वहीं आपके चार सवाल गलत, और आपने कर रखे हैं तो आप चार पच्चीस सवाल ठीक कराओगे। ठीक है जी, बहुत अच्छा आपको लगेगा, बहुत अच्छा आपको समझ में आएगा, और सारे सवाल मैं आपको कवर कराऊंगा कि चाहे वो किसी भी एग्जाम का हो, जिससे कि किसी भी बच्चे को ये ना लगे कि यार मैं यहाँ से मेरी ये कमी रह गई, मतलब जो यहाँ से मतलब वो पढ़ेगा यहाँ से तो उसे लगेगा कि यार मेरा सारा कुछ कवर हो रहा है, मुझे दस जगह अलग अलग भाग के या किताब इतनी लेने की मुझे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। ठीक है जी, अब हम आते हैं नेक्स्ट सवाल पे, सवाल नंबर बारह पे। सवाल बारह, बताओ, ये सवाल देख रहे हो आप? ऑप्शन तो ऐसे दे रखे हैं जैसे किसी के अकाउंट में सैलरी क्रेडिट हो जाए। बंदा सोचेगा यार इतनी सैलरी अगर मेरे अकाउंट में क्रेडिट हो जाए तो क्या मज़ा आ जाए, ज़िंदगी भर बैठूँगा मैं तो। लेकिन सिर्फ सपना है अभी तो ये, आगे आप जरूर करेंगे लेकिन अभी सपना है, और सपना सबको अच्छे देखनी चाहिए, पॉजिटिव देखनी चाहिए। सबसे ज़्यादा सैलरी इसमें कौन सी में दे रखी है? डी ऑप्शन में। डी वाली किसी को मिल जाए तो कितना अच्छा लगेगा। चलो मैं बता देता हूँ, ये भी बड़ा अजीब सवाल है, ये भी आपको लगेगा यार क्या अजीब बीमारी दे रखी है। देखो इसको तो नीचे बताना पड़ेगा, इतनी जगह नहीं है ऊपर। देखो सबसे पहले मैं नंबर दे रखा है क्या, क्या आप इसको गैप से कर पाओगे? भैया गैप से करने में तो मुझे लगता है वो कैलकुलेटर कम पड़ जाएगा, क्योंकि यहाँ तो आपका सिर्फ इकतीस कितने गैप है, तीस का गैप है, यहाँ पे फिर आपका गैप छः सौ सात सौ के करीब पहुँच गया, यहाँ पे आपका हज़ारों में पहुँच गया, यहाँ पर तो लाखों करोड़ों में पहुँच जाएगा। कर ही नहीं पाओगे, पॉसिबल ही नहीं है इतना तो। और देखो सवाल था कितना आसान, मैं देख के बताता हूँ आपको। तेरह तैतालीस सात सौ बारह उन्नीस चौरासी। अब आप जैसे मैंने पिछले सवाल में आपको क्या बताया था कि डिजिट का मल्टीप्लाई होके मैं नेक्स्ट नंबर फाइंड हो रहा था, इसमें पता है क्या है, इसमें मल्टीप्लाई भी और एडिशन भी है। यानी सिंपल सवाल क्या बना, बैक वाला क्या था, सिंपल मल्टीप्लाई था 77 से नेक्स्ट 49, सत्तू सत्तू उनचास, फिर 49 का मल्टीप्लाई चार नहीं छत्तीस, नेक्स्ट तीन छः अठारह, एक अट्ठे आठ। इसमें गुणा भी और एडिशन भी है। देखो कैसे, इसमें अगर मैं सबसे पहले चार आया तो वन प्लस थ्री अगर करता हूं चार आ गया, फिर वन इंटू थ्री करता हूं तैतालीस आ गया। देख रहे हो आप कैसे के सवाल पेपर में आते हैं, ये आपके पेपर का सवाल है, आपको लगेगा बड़ा अजीब सवाल है यार। क्या आप, अगर आपको नहीं, जिसने नहीं किया होगा, अगर आपको ये बताओ पेपर में मिल जाए तो क्या आप कर पाएँगे? मुझे नहीं लगता कुछ बच्चों को छोड़ के सारे बच्चे कर पाएँ, क्योंकि भैया इतना आप सोचेंगे भी कैसे। मान लीजिए आपने सोच भी लिया, तीन मिनट खराब कर दी, तो मुझे लगता है फिर तो आपको छोड़ने में भला ये तीन मिनट खराब करके आप एक सवाल कर पा रहे हैं, क्योंकि उससे आपके अगले नेक्स्ट चार सवाल में दिमाग खराब होगा और पता लगेगा आपका टाइम भी निकल गया। तो आपको इसलिए सारी चीज़ पहले करना जरूरी है। अब चार और तीन सात और चार गुणा तीन बारह, देख रहे हो आप, पहले सात ही रखा है फिर बारह दे रखा है, यानी पहले सम फिर मल्टीप्लाई। सेम इसमें सात और बारह, जैसे जैसे नंबर आ रहे हैं ना सम और मल्टीप्लाई के बाद वही वही नंबर उठाऊँगा मैं। जैसे सात आया तो सात उठाया, फिर बारह जोड़ दिया, उन्नीस आ गया। यहाँ पे सात गुणा बारह कर दिया, कितना आ गया, बारह सत्ते चौरासी आ गया। अब इसमें आप जोड़ो जी one ninety eight plus four, नहीं, जो जो नंबर सम और एडी मल्टीप्लाई के बाद अलग अलग आए हैं सिर्फ वो नंबर। अब नाइनटीन लूँगा मैं इसमें, नाइनटीन में मैं आपका एट्टी फोर ऐड करूँगा, कितना आ जाएगा भाई? हम्म, चौरासी और सोलह सौ, चौरासी और सोलह सौ और तीन, एक सौ तीन आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद उन्नीस गुणा चौरासी कितना आएगा? लास्ट में छः आना, दो ऑप्शन में दे रखा है, लेकिन एक सौ तीन चाहिए हमें शुरू में। देखो अब लास्ट में छः आना है, छः किसमें दे रखा है? इसमें दे रखा है, गलत। इसमें दे रखा है, नहीं दे रखा, ये भी गलत। इसमें दे रखा है, इसमें दे रखा है, लेकिन शुरू में एक सौ तीन भी चाहिए जो इसमें दे रखा है। ए इज द आंसर. कितना आ गया? वन फाइव नाइन सिक्स। आपको देखो साथ साथ ये भी नहीं कि मैं आपको पूरा गुणा भाग बताऊंगा, मैं आपको कैलकुलेशन की शॉर्ट ट्रिक भी बताऊंगा आपको कैसे अप्लाई करना है। आपने इसमें देखा शुरू में एक सौ तीन था, ये दो ऑप्शन तो वैसे ही कट चुके थे, एक सौ तीन, एक सौ एक, इसमें एक सौ एक था, ये भी काट दो आप, डायरेक्ट एक सौ तीन आ गया, इतना आसान था। बाकी जिन्होंने एक सौ तीन में नहीं ध्यान दिया, लास्ट में छह आना था, उन्नीस गुणा चौरासी, छह, छह इसमें नहीं था, इसमें दे रखा था, लेकिन शुरू में एक सौ तीन चाहिए तो इसमें दे रखा था, ये काट दिया। बाकी तो जोड़ने के बाद ही आ गया था एक सौ तीन। अब देखा आपने सवाल पिछले वाले में क्या था, सिंपल मल्टीप्लाई था, वो आपने कर लिया, एफ सी आई का सवाल था। इसमें क्या था, पहले सम फिर मल्टीप्लाई, इसमें दोनों लॉजिक लगा दिए। तो ऐसे सवाल आपके पेपर में पूछे जाते हैं जो कि अगर आप पहले से उनको नहीं समझेंगे, नहीं पढ़ेंगे, तो आप पेपर में थोड़ा सोचने में वक्त ले लेंगे, जिससे आपका टाइम ज़्यादा वेस्ट होगा। ठीक है, अब आते हैं सवाल नंबर तेरह पे। देखो भैया ये वाला सवाल बताओ, और मुझे लगता है सवाल ज़्यादा टिपिकल तो नहीं है, ये आसान सवाल है। क्या आप इस सवाल को गैप से कर पाओगे? आपको लगता है जिस हिसाब से सीरीज इंक्रीज हो रही है और ऑप्शन बड़े बड़े दे रखे हैं, उससे बड़ा आपका लास्ट नंबर दे रखा है, आप गैप से कैसे करोगे? आपको लॉजिक लगाना पड़ेगा कुछ ना कुछ। कैमरे की बैटरी भी तो नहीं है। ठीक है, यानी आपको क्या लगाना पड़ेगा इसमें, आपको ध्यान हो मैंने अभी पिछले कुछ सवाल में बताया था कि हम देखेंगे सेकंड नंबर जो दे रखा है हमें वो फर्स्ट से कितने करीब है, डबल है, वन है या आधा है। फिर सेकंड थर्ड देखेंगे सेकंड के कितने करीब है, या थर्ड से फोर्थ कितना करीब है, आगे बढ़ रहा है, फोर्थ से फिफ्थ कितना बढ़ रहा है, सेम इसमें देखना है। यानी कुछ नंबर से, कुछ नंबर से मल्टीप्लाई और कुछ नंबर प्लस माइनस, प्लस गुणा एक्स प्लस माइनस एक्स भी हो सकता है, सेम नंबर भी हो सकता है, और गुणा एक्स प्लस माइनस वाई भी हो सकता है। सेम इस सवाल में देखते हैं क्या है लॉजिक भाई। पाँच छः चौदह, पैंतालीस और नौ सौ पच्चीस। देखो सारे चैप्टर हम कवर करेंगे और बहुत अच्छे तरीके से कवर करेंगे, जिससे कि आपको कोई भी सवाल, कोई भी तरीका, कोई भी इसका डिफरेंट लॉजिक कोई आपका ना छूटे। जो भी चैप्टर होगा, चाहे आपका नंबर सीरीज हो, क्लॉक हो, कैलेंडर, क्लॉक चैप्टर बहुत टिपिकल होता है, नहीं समझ में आता है एक बार में आपके, या क्लॉक, क्लॉक चैप्टर है घड़ी, क्योंकि एक तो वैसे ही वक्त ख़राब चला है, ऊपर से घड़ी और ख़राब हो जाएगी। फिर कैलेंडर जो कोई कोई साल आपकी अच्छी होती है, ऊपर से फरवरी का महीना अगर आ जाए तो वो आपका अलग ही होता है कि काश फरवरी उनतीस की होती, अट्ठाईस में कर लो जो करना है, उनतीस में क्या हो जाएगा बताओ, एक दिन और मिल जाएगा तो ठीक है। तो सारे चैप्टर हम कवर करेंगे। उसमें कोडिंग डिकोडिंग बहुत डिफरेंट चैप्टर, टिपिकल चैप्टर भी है, क्योंकि उसमें ना दो तीन टाइप के सवाल आते हैं। वर्ड टू वर्ड का आता है, वर्ड टू नंबर का आता है, नंबर टू नंबर का आता है सवाल। मतलब जो कोडिंग दे रखी होती है, कोई आपको वर्ड दे दिया, नंबर की कोडिंग दे देगा, कोई लेटर दे दिया उसकी कोडिंग दे देगा। बहुत डिफरेंट चैप्टर है वो। उसी में मैंने आपको बताया था कि कोडिंग डिकोडिंग में हमें ए से लेके जेड तक की प्लेस वैल्यू जरूर याद होनी चाहिए, क्योंकि अगर वो याद नहीं होगी तो आपको सवाल करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। ठीक है, वो करेंगे जब मैं बताऊंगा आपको। अब जो इस सवाल पर आते हैं, कितना आसान सवाल था देखो। अगर मैं पाँच को छह के करीब लेके आऊं तो क्या करूंगा, गुणा एक करूंगा और प्लस एक करूंगा, कोई दिक्कत यहां तक? आसान है, गुणा एक यार पांच और प्लस एक छह। अब छह को चौदह करीब लेके आऊंगा, यानी गुणा दो बारह और प्लस दो चौदह, यहां भी कोई दिक्कत नहीं है। चौदह को पैंतालीस के करीब लेके आऊंगा, गुणा तीन प्लस तीन, यानी आपने क्या देखा जो मैंने बताया आपको, गुणा एक्स प्लस एक्स भी हो सकता है, माइनस एक्स भी हो सकता है, और जो प्लस वाला नंबर है वो वाई भी हो सकता है, डिफरेंट भी हो सकता है, यानी सेम लॉजिक है, सेम नंबर चल रहा है। यानी इसमें क्या आ जाए, गुणा चार, पैंतालीस चौका एक सौ अस्सी प्लस चार एक सौ चौरासी। भैया कौन सा ऑप्शन दे रखा है, ए। अब आप इसको भी चेक कर लो, वैसे चेक करने की जरूरत नहीं है क्योंकि लॉजिक सही चल रहा है। गुणा पाँच प्लस पाँच, एक सौ चौरासी पंजे अठारह पंजे नब्बे, चार पंजे बीस, नौ सौ बीस प्लस पाँच नौ सौ पच्चीस। अब बताओ आप अगर इसको गैप से करते तो आपको कितना टाइम लग जाता? होता भी नहीं या होता जरूरी नहीं है, टाइम जरूर अलग से वेस्ट होता। ठीक है, अब आते हैं हम, क्लियर हुआ सवाल। हमें कैसे देख रहे हो आप, सब सवाल में अभी तक डिफरेंट लॉजिक आया, किसी में सिंपल गैप था, किसी में मल्टीप्लाई का गैप था, किसी में मल्टीप्लाई डिजिट मल्टीप्लाई का गैप था, किसी में डिजिट का सम भी था और मल्टीप्लाई भी था, किसी में स्क्वायर का गैप था, क्यूब का गैप था। तो आपको सारे सवाल बड़े नए नए डिफरेंट टाइप के देखने को मिलेंगे, सीखने को मिलेंगे, क्योंकि सिंपल सवाल जो आजकल पेपर में नहीं पूछे जा रहे या पूछे जाए तो आप खुद ही कर लोगे। हमें क्या करना है कि नई चीज़ आपको सिखानी है, नई चीज़ आपके पेपर में जो आ रही है वो आपको करना बहुत ज़रूरी है। ठीक है जी, अब आता हूँ मैं नेक्स्ट सवाल पे, सवाल नंबर चौदह पे। सवाल चौदह कुछ अजीब सवाल नहीं है।
बताओ भाई सवाल नंबर चौदह, छः नौ तेरह उन्नीस उनतीस। देखो सेम सवाल है पीछे वाले नंबर की तरह, मैंने जो सवाल आपको बताया अभी कि हम देखेंगे सेकंड नंबर जो फर्स्ट के कितने करीब है, कुछ नंबर की गुणा हो गया, प्लस हो रहा है, माइनस हो रहा है। सेम थर्ड वाला नंबर सेकंड के कितने करीब है, क्योंकि गैप से अगर आप इसको करोगे तो आप कर पाओगे। तीन का गैप है, यहाँ चार का है, यहाँ छः का है, यहाँ दस का है, नेक्स्ट क्या लेके आओगे? कोई नहीं पाएगा, क्योंकि तीन चार छः हो सकता है, एक तरह से हो सकता है, डबल गैप से हम कर सकते हैं। देखो यहाँ पे एक का गैप है, यहाँ पे दो का गैप है, यहाँ पे चार का गैप है, यानी एक दूनी दो दूनी चार दूनी आठ, दस और आठ सत्रह, उनतीस और सत्रह, नहीं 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 आएगा, नहीं अठारह आया ना, अठारह आया यहाँ पे, और उनतीस अठारह सैंतालीस। हाँ डबल गैप से आप इस सवाल को कर सकते थे। कौन सा ऑप्शन है? सी। समझ में आया ना? देखो तीन का गैप, चार का गैप, छह का गैप, यहाँ दस का गैप। अब नेक्स्ट मुझे नहीं पता था क्या गैप आएगा, तो मैंने क्या किया, डबल गैप लेके देख लिया। यहाँ एक का गैप था, यहाँ दो का था, यहाँ चार का था, यानी एक दूनी पहाड़ा चल रहा है, एक दूनी दो दूनी चार दूनी आठ, दस और आठ सत, दस और आठ अठारह, अठारह उनतीस सैंतालीस, सैंतालीस आ गया। अब देखो जो मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि डबल गैप में थोड़ा टाइम आपको लगेगा, छः नौ तेरह उन्नीस और आपका उनतीस। मैंने आपको बताया कि मैं ये देख लेता हूँ पहला नंबर के करीब दूसरा कितना है, दूसरे के तीसरा कितना है, तीसरे के चौथा कितना है। अब देखो अगर मैं गुणा एक से करूंगा तो गुणा एक से कोई फर्क मालूम पड़ेगा? कोई मालूम नहीं मालूम पड़ेगा। गुणा एक प्लस तीन, गुणा दो माइनस पांच, गुणा तीन माइनस बीस हो जाएगा, बहुत लंबा गैप आ जाएगा। फिर मैं करूंगा गुणा दो से, गुणा दो माइनस तीन, छह दूनी बारह माइनस तीन नौ, नौ दूनी अठारह माइनस पांच तेरह, क्लियर हो रहा है? तेरह दूनी छब्बीस माइनस सात उन्नीस आ गया, उन्नीस दूनी अड़तीस माइनस नौ उनतीस आ गया। तो गुणा तो दो से हो रही है, यानी मुझे कंफर्म पता लग गया गुणा दो से होनी है, माइनस क्या होना वो मुझे देखना है। यानी तीन पांच सात नौ और नंबर है, क्या आएगा? ग्यारह माइनस होगा, सीधा सा फंडा है। उनतीस दूनी अट्ठावन में से ग्यारह गए सैंतालीस। आप इसको ऐसे भी अटेम्प्ट कर सकते हो।
वो मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि ये थोड़ा जल्दी आप क्लिक कर पाओगे, जल्दी कर पाओगे। क्लिक कब आपके दिमाग में कब होगा, जब आप इससे कुछ सवाल कर लोगे, लेकिन इससे आपका टाइम बचेगा। डबल गैप से क्या होगा, आप जैसे आप यहाँ आप हो सकता ना सोच पाते कि एक गुणा दो गुणा चार गुणा आठ यहाँ आएगा, सत्रह अठारह करके गलती कर देते, ये भी आपसे गलती हो सकती है। बाकी डबल गैप से भी हो गया सवाल ये, और आपका इस लॉजिक से भी हो गया। ठीक है, दिख रहा ना प्रॉपर सबको, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, सवाल नंबर पंद्रह पर आते हैं अब। सवाल पंद्रह बताइए, फाइंड द मिसिंग नंबर। ये बहुत अच्छा सवाल है, इसको आप ट्राई करो। One one two fill in the blanks thirty four. आपको क्या लगता है क्या आना चाहिए? मेरे हिसाब से तो आपको जो लग रहा है वो क्या आएगा यहाँ, या तो कोई सिक्स बताएगा, या कोई सेवन बताएगा, या ट्वेल्व बताएगा, या फिफ्टीन बताएगा। बताइए भाई क्या आंसर है? छः, सात, बारह, पंद्रह। चलो मैं बता देता हूँ। आप पता सबसे पहले क्या करोगे यहाँ, आपके दिमाग में दो तीन चीजें आ सकती हैं, वो क्या क्या आएंगे देखो, सब बता रहा हूँ एक एक करके। सबसे पहले मान लीजिए मैंने सवाल यहाँ पे लिखा वन वन टू और थर्टी फोर। आप क्या सोचेंगे, यार यहाँ पे जीरो का गैप है, यहाँ पे वन का गैप है, यहाँ पे टू का गैप कर देता हूँ, चार आंसर आ जाएगा। पहली बात तो चार ऑप्शन में नहीं था, आपका आंसर इस तरह गलत हो गया। और फिर आप अगर यहाँ प्लस थ्री करते तो क्या यहाँ पे सात दे रखा था, यानी अगर ऑप्शन में चार होता तब भी आपका आंसर गलत होता, क्योंकि जीरो वन टू थ्री करके आपका यहाँ सेवन आना चाहिए था, सेवन नहीं है, यानी आपका फोर तो आंसर पूरी तरह गलत है। इसको मैं रफ कर रहा हूं अब। अब बताता हूं आपको दूसरा। अब आप ये देखो, अब आप क्या करेंगे, एक और देखो one one two thirty four. अब मैं वो दिखा रहा हूं आपको आपके दिमाग में क्या क्या चीजें आई होंगी जिस वजह से आपका आंसर गलत होता है। गुणा एक, ठीक है जी, गुणा दो और गुणा तीन, क्या मिला आपका छह। आपने सीधे क्या किया, ऑप्शन छह दे रखा, टिक कर दिया, आपका आंसर छह भी गलत है। मैंने आपको क्या बताया था एक बात कि अगर लास्ट नंबर से लास्ट सेकंड नंबर उससे पीछे वाला नंबर पूछा गया है, दिख रहा है भाई बराबर दिख रहा है, तो आप ये मान के चलो कि आपको लास्ट नंबर भी चेक करना पड़ेगा। आपने वन टू थ्री किया, क्या आपका यहाँ फोर करके चौबीस आ रहा है? भैया चौबीस तो नहीं, थर्टी फोर है। आपके दिमाग में क्या आएगा, अरे पेपर ने थर्टी फोर गलत दे दिया, ट्वेंटी फोर होगा, आप छह टिक कराओगे। नहीं, देखो पेपर में गलतियां होती हैं कभी कभी, लेकिन जरूरी नहीं सारे सवाल में गलतियां हो या आप जो आपको जो लगे वो गलती हो। अब आपका ये गलत हो गया, यानी ये वाला मेथड क्या है आपका आंसर क्या है? गलत। अब मैं आपको दूसरा ही बताता हूं जिससे कि आपको पता लगे डिफरेंस। देखो एक, एक, दो और थर्टी फोर। भैया इसमें जो लॉजिक लगा हुआ देखो क्या है, गुणा दो माइनस एक, एक दूनी दो माइनस एक, एक, गुणा तीन माइनस एक, एक तिया तीन माइनस एक दो, एक एक नंबर बढ़ रहा है गुणा वाला, पहले दो था फिर तीन था, यहाँ का आ जाएगा चार माइनस एक, दो चौक आठ में से एक गया सात, यहाँ पे नंबर एक बढ़ जाएगा, गुणा पांच पैंतीस माइनस एक चौंतीस, यानी क्या था आंसर आपका? सात आंसर था। तो अब आपको पता लगा डिफरेंस क्या है, आप कैसे मात खा जाते हो पेपर में, कैसे आपको लगता है इसका आंसर ये था ये होना चाहिए था, या ये था ये होना चाहिए था। देखो छह आंसर भी आपका ठीक है, कहां तक ठीक है? जब आपको या तो यहाँ चौबीस दे रखा हो या फिर आपके ऑप्शन ये दे ही नहीं रखा। इसका आंसर इस सवाल के अकॉर्डिंग क्या बनेगा? Seven into two minus one into three minus one into four minus one into five minus one. इसलिए मैं आपसे कह रहा था कि अगर आपके सवाल में लास्ट नंबर के बजाय लास्ट सेकंड नंबर पूछा है तो आप उस लॉजिक से लास्ट नंबर जरूर चेक कर लें, क्या आपका लॉजिक उस लास्ट नंबर पे अप्लाई हो रहा है, तभी आपका आंसर ठीक आएगा। देखो अगर आपने यहाँ चेक नहीं किया होता छह आंसर आता, और चेक किया तो आंसर क्या है सात, जो कि करेक्ट आंसर है। Clear point? मैं इसको रफ नहीं कर रहा हूं जिससे कि आपको डिफरेंस पता लग सके कि क्या डिफरेंस है, ठीक है। अब आते हैं हम सवाल नंबर नेक्स्ट। ये बताइएगा भाई साहब, ये भी बड़ा तगड़ा सवाल है। क्या सवाल है? One two four seven fill in the blanks thirty three. Same सवाल है पीछे वाले सवाल की तरह, जो मैंने अभी लास्ट सवाल कराया, आपको लग रहा है कि इसका आंसर छह होना चाहिए, अभी क्या था आंसर सात था। सेम सवाल ये है कि आपको लगेगा कि आंसर ये होना चाहिए और वही आंसर गलत होगा, यानी आपके अकॉर्डिंग इसका आंसर ग्यारह होना चाहिए, twenty one eight twenty eight sixteen. नहीं, देख लेते हैं क्या आंसर है। देखो मैं आपको दोनों बताऊंगा पिछले सवाल की तरह इसमें। देखो सबसे पहले क्या बताऊंगा मैं आपको, मैं अगर ये लिखता हूं वन टू फोर सेवन और थर्टी थ्री, तो मैंने आपको क्या बताया था, आप क्या करेंगे, सबसे पहले आपके दिमाग में क्या आएगा, देखो यार ये प्लस वन हो रहा है, ये प्लस टू हो रहा है, ये प्लस थ्री हो रहा है, और यहाँ मैं प्लस फोर कर देता हूं, तो मेरा आंसर क्या आ गया ग्यारह, और ग्यारह आपके ऑप्शन में भी दिया हुआ है। वन टू थ्री फोर, क्या आपका ग्यारह में प्लस पांच जोड़ के सोलह दे रखा है यहाँ? यहाँ तो सोलह नहीं दे रखा। सेम सवाल है, इसका मतलब कि आपका ये वाला लॉजिक यहाँ गलत है। अगर सात तक होता तब आपका ठीक होता ग्यारह आंसर, या फिर यहाँ सोलह लिखा होता तब आपका आंसर ग्यारह ठीक होता। यानी इसका क्या बनेगा, one two four seven thirty three. आप ऐसे सवालों में बहुत ज्यादा गलत कर देते हैं पेपर में। देखो क्या था इसका लॉजिक, प्लस वन, देख रहे हो आप, पहले प्लस है उसके बाद गुणा दो, ये पिछले से भी डिफरेंट है, प्लस तीन। अब यहां पे क्या आएगा, क्योंकि आपने देखा पहले प्लस हो रहा है फिर गुणा हो रहा है, फिर प्लस हो रहा है फिर गुणा होगा, नंबर जरूर एक एक इंक्रीज हो रहा है, तो यहां अट्ठाईस आ जाएगा और उसके बाद प्लस फाइव आ जाएगा तैतीस। तो इसका आंसर क्या होगा भाई साहब, twenty eight is the right answer. आपके अकॉर्डिंग क्या आ रहा था, ग्यारह। ग्यारह कब ठीक होता, जब या तो यहाँ सोलह होता या तैतीस दे ही नहीं रखा होता। तो वन टू थ्री फोर आप इलेवन कर देते, ठीक है। अट्ठाईस कंफर्म होगा, जब तैतीस दे रखा तो अट्ठाईस ही आंसर आएगा, ये कंफर्म है, क्योंकि प्लस फाइव आप करेंगे तो थर्टी थ्री आएगा, अट्ठाईस पांच तैतीस होता है। तो पहले प्लस वन किया हमने, एक और एक दो, फिर दो दूनी चार, चार और तीन सात, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस पांच तैतीस। तो आपने देखा सवाल में कैसे डिफरेंट डिफरेंट लॉजिक लग रहे हैं, प्लस गुणा प्लस गुणा या plus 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 alternate plus गुणा, बहुत डिफरेंट डिफरेंट सवाल पेपर में आते हैं और आप, मुझे उम्मीद है कि बढ़िया कर पाएंगे जिस तरह आप पढ़ाई कर रहे हो, समझ रहे हो चीज़ों को। सवाल नंबर आप मुझे सत्रह बताएंगे, टिपिकल सवाल तो नहीं है, थोड़ा डिफरेंट सवाल है। सवाल नंबर सत्रह, आवाज आ रही है बराबर? चलिए भाई सवाल देखते हैं। देखो ये तो बहुत आसान सवाल है। अभी तक हम क्या पढ़ रहे थे, सिंपल गैप पढ़ रहे थे या उनके डिजिट का मल्टीप्लाई पढ़ रहे थे या उनके डिजिट में गैप देख रहे थे, स्क्वायर का तो नहीं है, क्यूब का तो नहीं है। इसमें क्या है, नंबर में दे रखा, जो कुछ लॉजिक दे रखा, आपको नेक्स्ट नंबर से मतलब ही नहीं है। जैसे आपने देखा दो सौ पचपन दे रखा है, यानी कि जो इसमें बीच वाला नंबर है ना, अगर मैं उस बीच वाले यहाँ लिख देता हूँ एक बार ना, ऊपर हो नहीं पाएगा, दो सौ पचपन, दो सौ पचपन, फिर क्या है तीन सौ छियासठ, फिर क्या है आपका फोर सेवेंटी नाइन, यहाँ क्या है आपका fill in the blank eight ninety one. इसमें ना जो लॉजिक दे रखा है पर्टिकुलर नंबर का अलग अलग दे रखा है। जैसे अगर मैं बीच वाले नंबर का देखो, अगर आप गैप लेते हो तो आंसर बनेगा आपका एक सौ ग्यारह, एक सौ तेरह, एक सौ पंद्रह, एक सौ सत्रह, एक सौ ग्यारह गैप है यहाँ, एक सौ आपका तेरह का गैप है, फिर दो बड़ा एक सौ पंद्रह हो जाएगा, एक सौ पंद्रह, चार सौ, पाँच सौ, नहीं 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 नहीं, देखो मैं बताता हूं आपको कैसा होगा। इसमें क्या था, बीच वाला जो नंबर है पांच का स्क्वायर, यानी दो एरा पांच एरा, इसमें पर्टिकुलर नंबर का लॉजिक है। छह का स्क्वायर छत्तीस, तीन और छह, सात का स्क्वायर उनचास, चार और नौ, तो पांच छह सात, यहां पे क्या आएगा आठ का स्क्वायर, यानी बीच में आठ आना आना ही है, ये तो कंफर्म हो गया। तो आठ बीच में आना तो ये ऑप्शन नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, सिक्स एट फोर, और शुरू में छः आ जाएगा, लास्ट में चार आ जाएगा, ये हो जाएगा नौ का स्क्वायर। क्लियर हुआ पॉइंट आपको? जैसे मैंने क्या बताया आपको कि इसमें इंडिविजुअल नंबर में लॉजिक लगा हुआ है। बीच वाले नंबर का स्क्वायर अगर मैं करता हूँ तो जो स्क्वायर बनेगा एक नंबर पहले दे रखा है, एक बाद में दे रखा है। पाँच छः सात आठ, बीच में आठ आना था, किसी नंबर में था बी ऑप्शन को छोड़ के सिर्फ बी में था, बी टिक कर दो आप, बाकी आप चेक ही मत करो, यानी कंफर्म है सिक्स एट्टी फोर इसका आंसर होगा। ठीक है, अब आते हैं हम सवाल नंबर अट्ठारह पे। सवाल अट्ठारह, देखो ये भी सेम सवाल है जो सत्रह मैंने कराया है, उसमें लॉजिक और इसमें सेम है, बस उसमें गुणा का था, इसमें कुछ और लॉजिक है। आप बताओ क्या होगा इसका answer. Two six four comma three nine six comma four seven three comma five eight three. आप ये मत सोचना कि सीरीज चल रही है दो तीन चार पाँच छः वाला ऑप्शन टिक कर दो जो बी दे रखा है, नहीं, ये कोई सीरीज नहीं है। इसमें भी इंडिविजुअल नंबर का है लॉजिक, इंडिविजुअल नंबर में लगा हुआ है। जैसे मैंने उसमें आपको क्या बताया था कि मिड का नंबर का स्क्वायर हमें पहला और लास्ट की डिजिट दे रखी थी, इसमें क्या दे रखा है कि जो बीच वाला नंबर है ना सिक्स, जो सिक्स नंबर है उसका सम जो दे रखा है ना वो पहले और तीसरे नंबर का सम है। छः इक्वल टू दो प्लस चार, नौ इक्वल टू तीन प्लस छः, सेम सात इक्वल टू चार प्लस तीन, सेम आठ इक्वल टू पाँच प्लस तीन। अब मुझे ऐसा नंबर फाइंड करना है जो बीच वाला नंबर इक्वल हो पहली और तीसरी डिजिट के सम के, यानी इसमें है नहीं है, इसमें है नहीं है, सात छह और तीन नौ, नौ दे रखा है सात और नौ के, यानी D is the right answer. तो क्या होगा, नौ equal to seven plus two is the D is the right answer. आपने क्या देखा अभी पिछले सवाल में कि बीच वाले नंबर का स्क्वायर करके फर्स्ट और थर्ड डिजिट मिल रही थी, इसमें क्या है बीच वाले नंबर का सम, जो बीच वाला नंबर है वो हमें मिल रहा है फर्स्ट और थर्ड डिजिट के सम के बराबर। दोनों सवाल सेम थे, लॉजिक डिफरेंट था, पहले में गुणा का था, स्क्वायर का था, इसमें सम का है। या इसको आप ऐसे भी सोच सकते थे कि यार पहली और दूसरी डिजिट का डिफरेंस तीसरा नंबर दे रखा है, पहले और दूसरी का डिफरेंस तीसरा, सात और दो का डिफरेंस पांच होता नौ दे रखा है, छह और सात का डिफरेंस एक होता तीन दे रखा है, पांच और नौ का डिफरेंस चार होता सात दे रखा है, सात और नौ का डिफरेंस दो होता है, यानी तब भी आंसर डी आएगा। चाहे तो आप पहली और तीसरी का sum equal to second digit कर लो, या आप पहली और दूसरी का difference equal to third digit कर लो, ठीक है। सवाल उन्नीस, ये बताओ, ये तो बहुत आसान सवाल है, कुछ नहीं है इसमें तो, कोई लॉजिक नहीं है, कुछ नहीं है, सिंपल सवाल है। रिसाइकिल, नंबर रिसाइकिल हो रहे हैं, ये आपको मैं ज्यादा वक्त नहीं दूंगा इसमें, देखो आप खुद देखो कितना आसान सवाल था, कुछ था इसमें तो आप सेकंड नंबर कर लोगे, सोते जागते आप। जीरो टू फोर सिक्स यानी सिक्स जीरो टू फोर, फिर फोर पहले आ गया four six zero two, next number दे रखा है फोर सिक्स जीरो टू, फिर टू पहले उठाया टू फोर सिक्स जीरो ये दे रखा है, फिर जीरो टू फोर सिक्स दोबारा आ जाएगा, कौन सा ऑप्शन है डी। यानी इस टाइप का सवाल भी आपके पेपर में आता है कि कोई लॉजिक नहीं होगा, गुणा भाग प्लस नहीं, कुछ नहीं, बस डिजिट का रिसाइकिल कर रखा है लास्ट डिजिट को उठा के। आसान सवाल था, कोई ज्यादा टिपिकल नहीं था। सवाल नंबर इस पे आ जाओ आप, ये थोड़ा सा आपको सवाल टिपिकल हो सकता है, देखते हैं कौन बताएगा, कौन करेगा इसको। अच्छा, इसने आपसे पूछा है सीरीज फिल नहीं करवा रही, ये कह रहा है find the wrong term in the given series. Wrong term वाले सवाल थोड़े टिपिकल होते हैं क्योंकि आप रॉन्ग टर्म इतनी जल्दी फाइंड नहीं कर पाते, आपको ये नहीं पता लगता कि लॉजिक लगा रहा हूं तो किस नंबर पर फिल हो रहा है जाके। सवाल नंबर बीस, कोई नहीं मैं बता देता हूं, देखो इसमें कौन से नंबर गलत होंगे, या तो चालीस गलत है, या छियानवे गलत है, या एक सौ बीस, या बारह, यानी कि बारह एक सौ, ये तीन नंबर में तो गलत हो, मतलब अच्छा चार नंबर लगातार दे रखे हैं, नाइन्टी सिक्स ट्वेल्व फोर्टी, यानी ये चार नंबर गलत है, यानी इसमें लॉजिक सही लगेगा जो लगेगा। अच्छा बारह दो जगह दे रखा है, वो या तो ये गलत हो सकता है, वो गलत हो सकता है, चलो कोई नहीं देख लेते हैं। अब देखो मैं ही बता देता हूं, अगर मैं इसमें देखता हूं कि एक सौ चौवालीस से बारह कैसे आएगा, डिवाइड बारह करके आएगा, ये क्लियर हुआ आपको, और तो कोई इसका ऑप्शन दूसरा है नहीं भाई, डिवाइड बारह करूंगा तभी तो बारह आएगा, बारह से छियानवे कैसे आएगा, गुणा आठ करूंगा, ये क्लियर हो गया। छियानवे से बारह कैसे आएगा, डिवाइड छह करूंगा, यानी यहां तक मुझे लगता है कोई कमी नहीं लग रही। यहां पे क्या होगा, गुणा दस, लॉजिक आराम से बनना, कोई दिक्कत, या तो दिक्कत कहाँ आएगी जहां लॉजिक लगेगा, या तो नंबर नहीं आएगा लॉजिक लगाने के बाद, या फिर लॉजिक ही लगेगा किसी नंबर का। अब देखो यहां पे देखता हूं मैं, अगर मैं डिवाइड वाला पार्ट देखता हूं, डिवाइड वाला कितना कम हो रहा है, नहीं गलत करवाएगी ना आप, छः नहीं आएगा, हाँ यहाँ आठ आएगा, पता है यहाँ आएगा आठ, तभी तो गलत लग रहा था, क्या गलत क्या हो गया। देखो यहाँ जो लॉजिक हमने लगाया गुणा आठ था, यहाँ पे जो लगाया डिवाइड एट आएगा, बारह अट्ठे छियानवे होगा ना, अब सही है। यानी डिवाइड वाला पार्ट मैंने देखा बारह से चार कम हो रहा है, आठ, आठ से भी चार कम करूंगा कितना आ जाएगा यहाँ चार, यानी ये चालीस ना आगे क्या आएगा यहाँ पे तीस, तीस चौका एक सौ बीस। गुणा वाला पार्ट क्या हो रहा है, बढ़ रहा है दो दो, गुणा आठ फिर गुणा दस गुणा बारह हो जाएगा, तो तीस की अगर मैं गुणा करूंगा बारह में तीन सौ साठ आ जाएगा, यानी बिल्कुल ठीक है, यानी इसमें फोर्टी नंबर गलत था, समझे आप। मैंने एक सौ चौवालीस से बारह पहुंचा, कैसे पहुंचूंगा, डिवाइड बारह करके, फिर बारह से छियानवे गुणा आठ करके, फिर छियानवे से बारह कैसे पहुंचूंगा, डिवाइड आठ करके, यानी कि मुझे यहां तक लॉजिक में कोई दिक्कत नहीं लगी। फिर बारह से एक सौ बीस गुणा दस करके पहुंचा, यानी फिर मैंने देखा कि नेक्स्ट नंबर एक सौ बीस के बाद मेरा क्या लॉजिक आना चाहिए, तो मैंने देखा डिवाइड वाले पार्ट में बारह से आठ हो रहा है, चार कम हो रहा है, फिर आठ से चार कम करूंगा चार लेके आऊंगा, यानी एक सौ बीस में चार से डिवाइड करूंगा तीस आ जाएगा। अब तीस के बाद चेक करूंगा गुणा बारह आगे तीन सौ साठ आ रहा है, यानी गुणा वाले पार्ट में आठ दस बारह दो दो का इंक्रीजमेंट हो रहा था, यानी ठीक था हमारा कि जो लॉजिक हमने लगाया यहाँ चालीस नंबर गलत है, यहाँ तीस आएगा। पॉइंट क्लियर। इसमें भी दो लॉजिक थे अल्टरनेट, पहले डिवाइड फिर मल्टीप्लाई वाला। सवाल नंबर इक्कीस, भाई इससे ज़्यादा आसान सवाल तो आपको मिल नहीं सकता, इसमें कोई ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है आपको, बहुत आसान सवाल है। इसको और करते हैं, दो तीन सवाल और हैं उनको ख़त्म करते हैं। देखो इक्कीस नंबर सवाल में क्या आएगा, बिल्कुल दिमाग इसमें टाइम आपको देने की जरूरत ही नहीं है, आप सीधे देख रहे हो और अठारह प्लस छः चौबीस, फिर चौबीस में से तीन माइनस कर दिया, फिर इक्कीस छः सत्ताईस, यानी प्लस छः माइनस तीन प्लस छः माइनस तीन, यानी ये क्या आ जाएगा चौबीस। कौन सा आंसर है, सी। यहाँ पे आप प्लस छः और माइनस तीन, यानी लास्ट तक लॉजिक सेम लग रहा है, प्लस सिक्स और माइनस थ्री। या तो आप इनको दो तरह से कर सकते हो, या तो अल्टरनेट देख सकते हो आप, अठारह प्लस तीन इक्कीस प्लस तीन चौबीस प्लस तीन सत्ताईस, चौबीस प्लस तीन सत्ताईस प्लस तीन तीस, या आप सिंपल देख सकते हो plus six minus three plus six minus three. ठीक है, सवाल बाईस, देखो सवाल बार बार ऊपर भाग रहा है, कोई नहीं भाग गया कहीं निकल के नहीं, हम पकड़ लेंगे इसको। सवाल बाईस बताओ आप, one three six eleven eighty. ये भाई अजीब थोड़ा डिफरेंट सवाल है, देखते हैं कौन बताएगा इसको। देखो जो भी सवाल मैंने करवाए ना आज करवा रहा हूँ, मतलब सारे इंपॉर्टेंट सवाल है, इसलिए मैंने किसी एक के ऊपर इंपॉर्टेंट लिखा नहीं है, लेकिन सारे सवाल इंपॉर्टेंट है। ये भी बड़ा डिफरेंट सवाल है, एक बार आप चेक करो क्या इसका आंसर आएगा।
मैं बता देता हूँ, देखो आप सबसे पहले इस सवाल में क्या सोचोगे भाई, वन, ओहो, one three six eleven eighteen. देखो आपके दिमाग में क्या आएगा यार, प्लस टू हो रहा है, यही आएगा सीधे, प्लस थ्री हो रहा है, प्लस फाइव हो रहा है, क्योंकि अगर नंबर बहुत करीब करीब है ना तो आप गैप से कर सकते हो, क्योंकि वो सवाल आसान पड़ेगा। आप बड़े बड़े नंबर गैप दे रखा होगा, आप उसको गैप से करने लग जाते हो, वहाँ थोड़ी आपको दिक्कत इसलिए हो जाती है क्योंकि कैलकुलेशन भी टिपिकल हो जाती है। अब देखो आप क्या करोगे, जल्दी जल्दी में यहाँ प्लस नौ कर दोगे, प्लस नौ कर दोगे आप, तो क्या हो गया आंसर, दो तीन पाँच सात नौ, अठारह नौ सत्ताईस, सत्ताईस आपके ऑप्शन में दे रखा है, जबकि इसका आंसर नौ नहीं है। मैंने आपको क्या बताया था, फिर आपको अगर बताता हूँ, अगर one three five seven nine दे रखा है, मतलब वन थ्री फाइव सेवन दे रखा है तो नाइन आएगा, क्योंकि ये ऑड नंबर हो जाएँगे। और अगर आपको टू थ्री फाइव सेवन दे रखा है, टू थ्री फाइव सेवन, फिर आपका भाई साहब यहाँ पे इलेवन आएगा, क्योंकि फिर ये प्राइम नंबर हो जाएँगे, प्राइम नंबर। तो यहाँ पे पता है नाइन ना आके यहाँ पे क्या आएगा आपका इलेवन, अठारह ग्यारह उनतीस, इसका आंसर उनतीस आएगा ना कि सत्ताईस। A is the right answer. आप जल्दीबाजी में क्या कर देते हो ट्वेंटी सेवन, वहीं आप गलती कर जाते हो। मैंने आपको क्या बताया, आप याद रखिएगा इस बात को, अगर वन थ्री फाइव सेवन दे रखा है तो नाइन आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि इनके बीच में दो दो का गैप है, और नंबर हो जाएँगे। यहाँ पे दो का गैप नहीं है क्योंकि यहाँ पे एक का गैप है, फिर दो का गैप, फिर दो का गैप, फिर आप यहाँ पे क्या डिसाइड करोगे, इसलिए प्राइम नंबर हो जाएँगे दो तीन पाँच सात का ग्यारह आएगा। ठीक है, क्लियर हुआ? इसका आंसर ट्वेंटी नाइन होगा। अब चलते हैं सवाल नंबर तेईस पे। सवाल तेईस, ये भी आसान सवाल है, टिपिकल नहीं कह सकते इसको, लेकिन इसमें ऑप्शन बहुत बड़े हैं तो आप गैप से ना करें इसको, इसको आप गैप से ना करें, इसको आप देखें कि किस नंबर से गुणा प्लस माइनस तो नहीं हो रहा इसमें। अगर आप करते हैं गुणा दो माइनस एक, गुणा तीन माइनस तीन, हाँ बिल्कुल हो जाएगा, इस तरह हो जाएगा आपका सवाल, इस तरह ही हो पाएगा। गुणा करके कुछ नंबर को प्लस माइनस करना पड़ेगा। देखो मैं बता देता हूँ, इसको लिखते हैं, वहाँ थोड़ा हो नहीं पाएगा, यहीं लिखना पड़ेगा। दस उन्नीस, चौवन, दो सौ ग्यारह। आप इसके बीच का गैप लोगे तो आपको लगता है गैप से कर पाएंगे। आप नौ का गैप है, यहाँ आपका करीब अट्ठाईस उनतीस का गैप आ जाएगा, छब्बीस पच्चीस का नहीं आएगा। फिर आपका यहाँ कितना आ जाएगा, पैंतीस का गैप आएगा। यहाँ पे, यहाँ पे आपका कितना गैप पहुँच जाएगा, यहाँ पे बहुत बड़े बड़े ऑप्शन दे रखे हैं। आप गुणा से करो, जैसे मैंने आपको बताया कि फर्स्ट नंबर से देखूंगा सेकंड कितने करीब पहुंच पाएगा, सेकंड से थर्ड कितने में करीब पहुंच पाएगा। तो मैं देख रहा हूँ यार ये गुणा दो के करीब है, गुणा तीन के करीब है, उनतीस उन्नीस तीन सत्तावन, ये दो सौ चार के करीब है। सेम ऐसे करूंगा, गुणा दो माइनस एक, उन्नीस तीन सत्तावन माइनस तीन, चौवन चौका अगर मैं करता हूं, क्योंकि दो तीन चार तभी तो सीरीज बनेगी, चौवन चौका दो सौ सोलह माइनस पांच, यानी एक तीन पांच। अब देखो गुणा मुझे पता लग किससे होगी, दो तीन चार, गुणा तो पांच से होनी है भाई, ये तो कंफर्म हो गया, यानी कि दो सौ पंजे हजार, ग्यारह पंजे पचपन, एक हजार पचपन तो कंफर्म है। एक हजार पचपन से आंसर ऊपर नहीं जाएगा, क्यों नहीं जाएगा, क्योंकि माइनस होना है नंबर, यानी ये वाला आंसर आपका गलत है। एक हजार पचपन से कम आएगा, तीनों ऑप्शन कम वाले देख लेते हैं। माइनस एक, माइनस तीन, माइनस पांच, और नंबर है क्या आएगा, माइनस सात। अगर एक हजार पचपन में से मैं सात माइनस करता हूं तो क्या आएगा, एक हजार अड़तालीस, यानी C is the right answer. अब आप गलती यहां पे क्या करते पता है, गुणा दो गुणा तीन गुणा चार गुणा पांच करके हो सकता है जल्दी आ जाओ माइनस छह कर देते तो ये आंसर क्या आ जाता फिर एक हजार उनचास, और वो भी आपके ऑप्शन में दिया हुआ है। तो आपको जब लॉजिक पता लग जाए ना, आप समझ जाए क्या लॉजिक है, तो उस वक्त गुणा माइनस देख लें क्या नंबर हो रहा है और कैसे हम कैलकुलेशन गलत तो नहीं कर रहे। हो सकता है आप पूरी मेहनत करें और पता लगा आपने आंसर गलत टिक कर दिया, आप माइनस छः के बजाय माइनस सात के बजाय माइनस छः कर गया, माइनस पाँच कर गए। तो आपको पूरी चीज़ देखते हुए चलनी है क्योंकि ऑप्शन बहुत करीब दे रखे होते हैं। ठीक है, तो क्या आंसर आ गया इसका वन जीरो फोर एट। सवाल नंबर चौबीस, ओहो सवाल चौबीस बताओ भाई, ये बताओ कौन बताएगा। सवाल चौबीस भी बहुत डिफरेंट सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है थोड़ा सा। Select the missing number from the given option. पांच ग्यारह सत्रह तेईस। हुआ किसी से? कर पाएंगे आप?
ट्राई किया आपने? कोशिश करिएगा, कोशिश करने वालों को भी हार नहीं होती, तो बिना कोशिश करने वालों की भी हार तो होती होती है, वो तो तय है, क्योंकि वो तो कंपटीशन में गए नहीं तो उनकी हार तो पहले से ही तय है। चलिए सवाल देखते हैं, मैं बताता हूँ आपको क्या लॉजिक है इसमें। आपको पता दिमाग में क्या आ रहा होगा कि यार पाँच और छः ग्यारह और ग्यारह और छः सत्रह और सत्रह और छः तेईस, तेईस और छः उनतीस और टिक कर दिया हो कुछ ना तो कह दिया होगा उनतीस आंसर है। क्या उनतीस और छः पैंतीस आ रहा है बाद में? पैंतीस तो नहीं दे रखा बाद में, इसका मतलब कि इसका आंसर उनतीस नहीं है। देखो पाँच ग्यारह सत्रह तेईस इकतालीस, देखो वही मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, कभी कभी क्या लगता है कि इसका ये आंसर होगा और पेपर ने गलत कर रखा है, पेपर में गलत सवाल दे दिया, जबकि ऐसा नहीं होता कि पेपर में सवाल गलत है, आप गलत होते हो उस वक्त जब आप सही आंसर टिक नहीं कर पाते। जैसा आपने क्या सोचा, यहाँ पे मैं आपको दोनों तरीके लिख के बताऊंगा। यहाँ पे आपने क्या सोचा, प्लस छः प्लस छः सत्रह प्लस छः तेईस प्लस छः आपने कर दिया उनतीस, और उनतीस आपके ऑप्शन में दे रखा है, आप उनतीस लगा के निकल लिए क्लास से, बोले जो उनतीस आंसर है, गलत आंसर है आपका उनतीस, उनतीस तो बिल्कुल आपका आंसर गलत है। भैया आंसर क्या होगा इसका देख लो, इधर लिख के बता रहा हूँ, पाँच ग्यारह सत्रह तेईस इकतालीस। आपने पता उनतीस मैंने क्यों गलत किया, क्योंकि आपने छः छः जोड़ दिया। क्या उनतीस और छः जोड़ के पैंतीस यहाँ पे आ रहा था? यहाँ पे तो इकतालीस दे रखा है, नहीं आ रहा था, इसका मतलब गलत है। आपको मैंने बताया शुरू में कि इन सवालों में क्या लॉजिक लगा होता है, एक और प्राइम नंबर का। आपको पता है प्राइम नंबर दे रखे हैं सारे, पाँच ग्यारह सत्रह तेईस इकतालीस, सारे प्राइम नंबर हैं। तो इसमें जो प्राइम गैप है ना, वो प्राइम नंबर का गैप है। पाँच के बाद सात आता है, सात के बाद ग्यारह आता है, ग्यारह के बाद तेरह आता है, तेरह के बाद सत्रह आता है, सत्रह के बाद क्या आता है, उन्नीस आता है, उन्नीस के बाद तेईस आता है, तेईस के बाद उनतीस आता है, उनतीस के बाद क्या आता है थर्टी वन, और थर्टी वन के बाद थर्टी सेवन आता है, फिर फोर्टी वन आता है। यानी इसका जो आंसर था क्या था, thirty one is the right answer. यानी ये सारे क्या थे, प्राइम नंबर थे। वही मैंने आपको बताया था शुरू में कि जो हमें सवाल कभी-कभी टिपिकल लगते हैं वो किस पे आ जाते हैं, या तो प्राइम नंबर पे आ जाते हैं, डिजिटल सम पे आते हैं, डिजिट का मल्टीप्लाई होकर आ जाते हैं। तो आपने देखा मैंने आपको ऐसे कितने सवाल कराए जिसमें आपने लास्ट नंबर चेक अगर नहीं किया है तो आपका उन सारे सवालों का आंसर गलत थे। किसी ना किसी का ग्यारह दे दिया जिसका आंसर अट्ठाईस था, इसका आंसर आपका थर्टी वन है तो आपने ट्वेंटी नाइन दे दिया, एक का आंसर सात था आपने छः दे दिया। तो आपको मैं फिर बता रहा हूँ बार बार कि अगर आपको सवाल ने लास्ट नंबर से एक पिछले वाला नंबर सवाल में पूछा है तो आप जो लॉजिक शुरू से लगा रहे हो वो लास्ट नंबर में ज़रूर चेक करें कि वो लॉजिक वहाँ पे अप्लाई हो रहा है नहीं हो रहा।
ठीक है जी। तो आप, मुझे नहीं लगता कि फिर आप कभी सवाल गलत कर पाओगे, फिर आपके सवाल हमेशा ठीक होंगे, क्योंकि आप पूरा मेथड लगा के चेक ही नहीं करते हो, क्योंकि पेपर में जल्दी इतनी होती है। लेकिन जब आप सवाल को पहले पढ़ लोगे, आपने आप सवाल पढ़ लिए तो आपको फिर पता लगेगा कि यार ऐसा पॉसिबल नहीं है कि सारे सवाल तुरंत ठीक हो जाएं, हमें पूरा सवाल चेक करना पड़ेगा कि कहीं गलत तो नहीं है आगे। ठीक है, इसका आज की क्लास का लास्ट सवाल पढ़ेंगे हम, देखते हैं क्या लॉजिक है इस सवाल में, कैसा सवाल है। ये भी बड़ा अजीब सवाल है, देखो ये तो मैंने आपको बताया था कि आपको चीज़ याद हो कि पहला नंबर से अगर दूसरा आधा दे रखा तो उसमें गुणा पॉइंट फाइव है, सेम दे रखा है तब इंटू वन है। उसके बाद आप लॉजिक लगाओ क्या आएगा, फिर देखते हैं क्या सवाल है ये। Four two two three fill in the blank thirty, option क्या है six fifteen seven point five nine. बताइए सवाल। इंस्टा अच्छा चल रहा है आपका, हमें भी सिखाइए कुछ इंस्टा में चलाना। चलिए इस सवाल पे आते हैं। अब देखो मैंने आपको क्या बताया था अभी कि अगर पहला नंबर दूसरे नंबर के इतने करीब है कि आपको पता लग जाए आधा है या गुणा है, पॉइंट वन है या पॉइंट फाइव है। इसमें सीधा आपको दिख रहा है क्या है भाई, इंटू पॉइंट फाइव। टिपिकल नहीं है बिल्कुल, तो कितना आसान है। यहाँ पे क्या है इंटू वन, यहाँ पे क्या है इंटू वन पॉइंट फाइव। अब आप जल्दीबाजी में क्या करोगे, मैं सबके लिए नहीं कर रहा, कुछ बच्चे जरूर जल्दीबाजी में, पेपर का प्रेशर इतना होता है जल्दीबाजी में कर देते हैं, वो देखेंगे आधा एक डेढ़ दो आए दौड़ते हुए दो करके उन्होंने छह कर दिया। क्या यहाँ पे ढाई करोगे, गुणा तीन करोगे, गुणा साढ़े तीन करोगे, क्या आपका तीस आ रहा है छह के बाद? नहीं आ रहा। इसका मतलब कि छह आंसर आपका गलत है। फिर मैं आपको बता रहा हूं अब इसका दूसरा तरीका जिससे आंसर आपका सही आएगा वो क्या होगा, इधर बताता हूं। देखो four two two three thirty, आ जाइए इधर। यहां पे क्या था आपका इंटू पॉइंट फाइव दिख रहा है बराबर, into one into one point five, इन दोनों का सम, ये नंबर दे रखा है क्या वन पॉइंट फाइव जो नेक्स्ट है, इन दोनों का सम क्या आएगा टू पॉइंट फाइव जो है गुणा करूंगा, तीन दूनी छह और डेढ़ साढ़े सात, यहां पे डेढ़ और ढाई का सम कितना आ जाएगा चार, जो यहां पे गुणा करूंगा, साढ़े सात चौका तीस, तो आंसर क्या बना इसका सेवन पॉइंट फाइव। आपने देखा सिंपल सवाल क्या बनता, point five into one into डेढ़ इंटू टू, आपका जवाब सिक्स ठीक होता अगर यहाँ तीस नहीं होता, या फिर छह दूनी बारह पंद्रह होता यहाँ पे। लेकिन इसमें क्या था, जो गैप दे रखा है ना, उन दोनों नंबरों का सम करके नेक्स्ट नंबर मल्टीप्लाई कर रखा है। Point five one, one point five, one और one point five into two point five, one point five and two point five in डेढ़ और ढाई चार, तब जाके तीस आ रहा है। तो इसका आंसर क्या होगा भाई, साढ़े सात। तो आपने देखा कि मैंने जो आज आपको पच्चीस सवाल कराए, आप खुद देखिएगा एक बार कि पच्चीस सवाल में से किस बच्चे ने कितने सवाल ठीक किए थे, कितने सवाल उसको लगे कि ये आंसर ये होगा और उसका वो गलत बैठा था। ठीक है जी, आपको ये पता लगा। अब आप एक बार इस चैप्टर को, जो मतलब चैप्टर तो अभी खत्म नहीं हुआ, अभी तो मैंने आपको बताया कैसे कैसे सवाल आते हैं, अभी तो मैं शुरू करूंगा जब आपको बहुत सवाल कराऊंगा। अब आप ये देखना कि जो आपने ये पच्चीस सवाल करे हैं, आपके कितने सवाल ठीक हैं, उसके बाद कुछ को दिक्कत हुई होगी, कुछ को दिक्कत नहीं हुई होगी। तो एक बार आप दोबारा इन पच्चीस सवालों को करके देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि यार बाकी में सवाल क्या थे तो हमें कितना आता था। और नंबर सीरीज में इस सवाल पेपर में पूछे जा रहे हैं, आप तभी कर पाएंगे जल्दी जब आपने एक बार पहले कर रखे हैं। होता क्या है कि आप डायरेक्ट पेपर में चले जाते हैं आसान आसान सवाल करके, वहाँ आप घूम जाते हैं, या कुछ बच्चे कर लेते हैं, टाइम ज़्यादा लग जाता है आपको, क्योंकि आपको पता क्या है, आपको टाइम भी तो कम लगाना है। आपको सोचो सिक्सटी मिनट में यार सौ सवाल करना मजाक थोड़ी ना है, बहुत टिपिकल काम है। और कब कर पाएंगे, जब आपको मैक्सिमम सवाल नहीं तो कम से कम एटलीस्ट कुछ सवाल तो, चाहे मैथ में हो चाहे आपकी reasoning में हो, और इंग्लिश जीएस में तो कुछ आपको याद करे वो होते होते ही हैं कि आपको सवाल याद होने चाहिए, तभी आप जल्दी कर पाएंगे। तो मैं दुआ करता हूँ, उम्मीद करता हूँ कि आपको आज के सवाल सारे समझ में आए होंगे, और आपसे विदा लेता हूँ। नेक्स्ट क्लास में आपको जल्दी मिलूंगा, अपडेट कर दूंगा। Abhinay Learning Hub को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, जिससे कि मैं सभी बच्चों को सही डायरेक्शन के साथ साथ सही फ्री क्लासेस, फ्री सारा सिलेबस पूरा कंप्लीट करवा सकूं, जिससे कि आपको इधर उधर भागना ना पड़े, या जो बच्चे नहीं अफोर्ड कर पाते किसी भी चीज़ को तो वह आसानी से पढ़ सकें। लेकिन तभी आप कर पाएंगे जब आप कंटिन्यू बने रहेंगे, हमारे साथ जुड़े रहेंगे, तभी मुझे भी अच्छा लगेगा आपको पढ़ाने में और आपको भी अच्छा लगेगा पढ़ने में, आपको पेपर करने में अच्छा लगेगा कि आपकी सारी चीज़ें पढ़ी हुई आ गई, आपको चीज़ें समझी हुई आ गई। ठीक है, विदा लेता हूँ आपसे इसी के साथ, धन्यवाद, शुक्रिया।